Hello friends, welcome to UPSC wallah। सभी दोस्तों का, सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है UPSC wallah के यूट्यूब चैनल पर। सो फ्रेंड्स, आज से हम शुरू करने वाले हैं पॉलिटी एनसीईआरटी क्लास 9। अभी तक आप क्लास 7 एंड 8 को पढ़ चुके हैं, 6, 7, 8, और जिसमें कि हम बहुत सारे जो पॉलिटी के बेसिक्स है उसको भी हम जान चुके हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को बता दूं कि लास्ट 2 क्लासेस आपको हेल्थ इशू की वजह से नहीं मिली। अब आगे जो है हम कवर करने की कोशिश करेंगे कि एक दिन में मैं आपको 2 टॉपिक पढ़ा दूं, 2 चैप्टर करवा दूं, तो इस तरह से आपके जो क्लासेस है वह कवर हो जाएंगे। ठीक है, ये नहीं सोचना है कि नहीं कवर नहीं हो पाएगा मैम, मैं 2 दिन क्लास जो है वह नहीं ली। सो देखो बच्चों, 6, 7, 8 हमारा हो गया। I hope कि आप सभी को ये जो क्लासेस इसके पहले हमने पॉलिटी के बेसिक्स पढ़े आपको क्लियर होंगे। और क्लास 8 का आप इन दोनों का तो रिवीजन भी कर चुके हो। अब क्लास 8 का रिवीजन जो है वो मैं करा दूंगी आपको बीच में, सैटरडे या संडे क्लास दे दूंगी। सैटरडे या संडे ध्यान रखना बच्चों, सैटरडे या संडे एक मैराथन टाइप का जो क्लास है पॉसिबल होगा तो हम लाइव भी ले लेंगे, तो आपका एक टेस्ट भी हो जाएगा, रिवीजन भी हो जाएगा। आज से हम शुरू करेंगे लोकतांत्रिक राजनीति पार्ट 1, ठीक है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट 1। ये जो आपका क्लास है 5 बातें आपको बताता है। सबसे पहला कि लोकतंत्र क्या है और हमने लोकतंत्र को क्यों अपनाया। वैसे तो आप सभी ने लोकतंत्र के बारे में पहले भी छोटा-छोटा पढ़ रखा है, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट कि सरकार क्या होती है, सरकार के कई प्रकार होते हैं और उन सरकार के कई प्रकारों में हमने लोकतंत्र की अप्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व वाली व्यवस्था को अपनाया। ठीक है, ये सारी बातें तमाम हमने कर ली। एक और चैप्टर हमने पढ़ा था क्लास 6 के एनसीईआरटी में, की एलिमेंट्स क्या होते हैं एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के, वहां से भी आप इस क्लास को जोड़ सकते हैं। बाकी क्या करंट अफेयर है, मेंस का क्या क्वेश्चन है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। नोट्स हम बनाते ही चल रहे हैं। टेबल ऑफ द कंटेंट देखो बच्चों, what is democracy and why democracy. आज का विषय आपका यही है कि democracy क्या है और democracy क्यों है, क्या इसके प्रोस कॉन्स है, क्या एक रिजल्ट निकल कर आता है, democracy की एक डेफिनेशन क्या हो सकती है। जब हम शुरुआत के लेवल पर देखते हैं तब, तब democracy क्या है, और जब हम आज के युग में democracy की बात करेंगे तो इसमें आपका राइट टू, अ, जो राइट टू वोट के साथ साथ अब आपका राइट टू इंफॉर्मेशन भी शामिल हो गया है। तो इस पूरी यात्रा, पूरी जर्नी को हम समझेंगे। चैप्टर 2 है आपका कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन को लेकर, संविधान का जो निर्माण है वह कैसे हुआ। इसके पहले भी आप संविधान सभा के बारे में थोड़ा सा आप पढ़ चुके हैं कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट जो असेंबली है वो क्या है और उसने हमारे लिए संविधान निर्माण का काम किया। लेकिन हम इसको अब थोड़ा सा स्टैंडर्ड, थोड़ा सा विस्तार करते हुए पढ़ेंगे।
इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, देखो इसमें आप पूरा चुनाव के बारे में जानेंगे कि एक चुनावी राजनीति क्या होती है, चुनाव क्यों जरूरी है एक लोकतंत्र की व्यवस्था में, हमारे यहाँ चुनाव की क्या व्यवस्था है, राज्यसभा में क्या व्यवस्था है, लोकसभा में क्या व्यवस्था है, वर्तमान में चुनाव में जो प्रॉब्लम्स हो रही है वह क्या है, सेकंड एआरसी जो है वह चुनाव सुधार के लिए क्या क्या प्रोविजन करती है, इन तमाम बातों को हम समझेंगे, ठीक है। एंड फिर हम देखेंगे वर्किंग ऑफ द इंस्टीट्यूशंस, जो संस्थाएं हैं। अब देखो इसमें आप पढ़ोगे फिर से एक बार पूरा एजुकेटिव, आपका जो जुडिशरी सिस्टम है, आपका जो लेजिस्लेटिव सिस्टम है, ठीक है, एक बार आप पूरा फिर से पढ़ोगे बहुत एक्सपेंड के साथ, मजा आएगा आपको क्लास में। डेमोक्रेटिक राइट, और लास्ट में हम देखेंगे, ऐसे तो हम पहले भी फंडामेंटल राइट्स की बात करें, बट जब हम डेमोक्रेटिक राइट्स की बात करेंगे तो अब हम डीपली जाकर इनको पढ़ेंगे। तो इसलिए मैं आपको शुरुआत में कहती हूँ कि जो आपकी एनसीईआरटीज है बच्चों, वो आपको बहुत सारी ऐसी चीजें सिखाती है और ऐसे क्रम से सिखाती है, आपको खुद पता नहीं चलेगा कि आप कब सीख गए चीजों को, ठीक है। आई होप क्लासेस आपको समझ आ रही होगी और मेरा पूरा प्रयास है बच्चों कि आपको चीजें समझ में आए, आपका जो बेसिक है वह स्ट्रांग बने। आपके लिए दो शर्तें फिर भी है, एक तो कंसिस्टेंसी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। रसरी आवत जाते सिल पर पड़त निशान, आप सभी ने ये दोहा सुना होगा कि बार बार आप देखते हो कि वो कुएं से जो पानी निकाला जाता है तो रस्सी से कैसे पत्थर कट जाता है। तो ये आपका प्रैक्टिस, ये आपका अभ्यास है। तो यहाँ पर जितनी प्रैक्टिस करोगे, और प्रैक्टिस करना है, आंसर राइटिंग की करना है, रिविजन करना है। बिना रिवीजन के बिकॉज ऑफ UPSC सारा खेल क्या है, मेमोराइजिंग का है। अगर आपको रिकॉल नहीं हुआ, आपको आपकी मेमोरी में चीजें ठीक तरह से फिट नहीं बैठी है, देन प्रीलिम्स देन मेंस में कोई औचित्य नहीं है, कोई इंपॉर्टेंस नहीं है आपकी पढ़ाई का, चाहे आपने चार साल पढ़ा हो, कोई मतलब नहीं है अगर रिकॉल नहीं हुआ। मेमोराइजिंग, रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लास एट का रिवीजन बहुत जल्दी करवाऊंगी, ठीक है। चलो, सो क्लास सिक्स का एनसीईआरटी का एक आपका चैप्टर है, ये पढ़ा नहीं रही हूँ, ये मैं जस्ट आपको बता रही हूँ कि देखो इसके बारे में हम ये भी पढ़ चुके हैं कि element of a democratic government. आज मैं आपको democracy बताऊंगी, विभिन्न देशों में democracy कैसे शुरू हुई उसकी बात करेंगे हम, ठीक है। तो लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य तत्व हम पहले पढ़ चुके हैं, आप इस चैप्टर को कनेक्ट कर सकते हैं इसके साथ कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में हम देखें कि इक्वालिटी जरूरी है, जस्टिस जरूरी है, कंफ्लिक्ट का जो रेजोल्यूशन है वह जरूरी है, विवादों का समाधान जरूरी है समानता और न्याय के साथ साथ, है ना। एंड जस्टिस के लिए प्री कंडीशन क्या है, equality is the pre condition, pre condition for justice. काफी सारे बच्चों ने आंसर भी लिखा था और उस, उसे चेक भी किया गया था। सो, अब हम आगे बात करेंगे कि आखिर आज की क्लास में टॉपिक टू बी कवर्ड, हम कौन से जो टॉपिक्स है वह पढ़ने वाले हैं। तो आपका क्लास नाइन का एनसीईआरटी शुरू हुआ है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल पार्ट वन, और इसमें हमने देखा कि पांच आपको जो चैप्टर्स है वह पढ़ने हैं, democracy, constitution design, electoral politics, working institution, democratic right. So chapter one आपका जो है वह क्या कहता है, सबसे फर्स्ट democracy का डेफिनेशन आखिर क्या है, ठीक है, फीचर्स क्या है, इसकी विशेषताएं क्या है, अर्थ क्या है, विशेषताएं क्या है, याद करो साथ साथ जल्दी से कि हम इसमें पढ़ेंगे क्या क्या। एक सही तरीका यही होता है कि जब आपको 10 पेज पढ़ने हो, आप एक उनका ब्रीफ ले लें कि इस 10 पेज में मुझे ये 5 चीजें पढ़नी है और हर एक टॉपिक में ये 4 चीजें मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो यही एक सही, सही तरीका है जिससे आप कई किताबों को कवर कर सकते हैं। मेजर डिसीजन बाय, देखो यहाँ पर हम देखेंगे कि ये 4 की एलिमेंट्स है, ये 4 फीचर्स है जो कि एक democracy में होने चाहिए। कॉन्स ऑफ democracy क्या है, ठीक है, argument in favour of democracy, pros and cons को पढ़ेंगे, पक्ष और विपक्ष के क्या तर्क है। पक्ष और विपक्ष में जब हम कहते हैं ना कि democracy क्या है, तो democracy ये है यहाँ तक, पर democracy क्यों है, क्योंकि जब हमने इसके लाभ और हानि देखे, जब हमने इनके मेरिट और डीमेरिट्स की तुलना की, तो हमें लगा कि बाकी चीजों की अपेक्षा में इसके मेरिट्स ज्यादा है, डीमेरिट्स बाकियों से थोड़े कम है। सो ये रामबाण इलाज तो नहीं है, इससे अच्छी भी व्यवस्था हो सकती थी, बट इससे अच्छी व्यवस्था है नहीं, तो हमने इस चीज को अपना लिया। ठीक है, broader meaning of the democracy, यहाँ पर हम देखेंगे to the people, for the people, by the people, लेकिन इसमें राइट टू इंफॉर्मेशन कहाँ है, इसमें अकाउंटेबिलिटी कहाँ है, इसमें बहुत सारी चीजें नहीं है, इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है, जो कि अब लोकतंत्र का अर्थ है। ठीक है, जो कि अब लोकतंत्र का अर्थ है। सबसे फर्स्ट, सो ये चैप्टर आपको क्या बताएगा, डेफिनेशन ऑफ democracy. ठीक है, थोड़ा सा हिंदी के कुछ वर्ड्स है वो मैं लिख देती हूँ, क्योंकि फर्स्ट वाला जो आपका स्लाइड है कौन कौन से टॉपिक पढ़ रहे हैं, तो उसके लिए मैं हिंदी वर्ड्स लिख देती हूँ। ठीक है, डेफिनेशन ऑफ democracy कि आखिर इसकी जो परिभाषा है वह क्या है, फ्लो चार्ट बना लो। ठीक है, फीचर्स ऑफ द democracy, इसकी विशेषताएं क्या हैं। विशेषताओं में हमें चार मुख्य जो विशेषताएं हैं वो इसमें समझ में आती है। ठीक है, 1, 2, 3 एंड 4। तो पहली आपकी विशेषता जो है वह ये कहती है कि प्रमुख फैसले जो है वह निर्वाचित नेताओं के द्वारा लिए जाएं। प्रमुख फैसले निर्वाचित, जिसे हमने चुना है, निर्वाचित लोगों द्वारा लिए जाए। ठीक है, ये पहली विशेषता हो गई। सेकंड इसका है free and fair electoral competition. ठीक है, स्वतंत्र और निष्पक्ष, स्वतंत्र व निष्पक्ष चुनावी प्रतिस्पर्धा। And third is one person one vote one value. ठीक है, one person one vote and one value, one value यहाँ एक्स्ट्रा लिख दिया। एक व्यक्ति जिसका एक ही वोट हो, एक व्यक्ति जो एक ही वोट तो, अ, दे सके, है ना, एक व्यक्ति एक वोट, और इस वोट का मूल्य क्या हो बच्चों, एक हो, एक मूल्य। तो ये क्या है हमारा सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यहाँ से निकल कर आता है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, जिसको हम पढ़ चुके हो, भारत में 1950 में इसको दिया गया था, ठीक है। तो हमारे यहाँ से शुरुआत से ही जो व्यवस्था है, हालाँकि संविधान सभा के जो चुनाव है, ये बताओ क्या संविधान सभा के चुनाव इसी आधार पर हुए थे? हमने यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को अपनाया था उस वक्त, उस वक्त नहीं अपनाया था, है ना। 1950 से हमारे यहाँ ये जो व्यवस्था है वह लागू हुई है। लास्ट है rule of law and respect for right, कानून का राज, कानून का शासन, शासन का नियम आप सुनते हैं, रूल ऑफ law, सही एग्जैक्ट वर्ड हो गया इसमें, विधि का शासन, विधि का शासन और अधिकारों की रक्षा, ठीक है। इन चार विशेषताओं को बच्चों हम समझेंगे अलग-अलग एग्जाम्पल्स के माध्यम से। पाकिस्तान में क्या हुआ, जिम्बाब्वे में क्या हुआ, म-, अ, फिजी में क्या हुआ, सऊदी अरब में क्या हुआ, चीन में क्या हुआ, मैक्सिको में क्या हुआ, कैसे वहाँ पर आए, कुछ क्वेश्चंस के माध्यम से। करंट अफेयर का जो आपका democracy इंडेक्स है उसकी बात करेंगे, और मेंस का एक क्वेश्चन मैं आपको लिखने दूँगी। अब तक जो आपने पढ़ा है आप आराम से सभी चीजों को अगर समेटेंगे उस क्वेश्चन को डेफिनेटली लिख पाएँगे। नेक्स्ट, कॉन्स ऑफ democracy, ठीक है, हम यहाँ पर देखेंगे कि आखिर इसके विपक्ष में क्या तर्क है और इसके पक्ष में क्या तर्क है, ठीक है। जब हम क्यों की बात करते हैं कि हमने लोकतंत्र को क्यों अपनाया, तब हम इन दो बातों को देखते हैं वाई में। लास्ट हम देखते हैं ब्रॉडर मीनिंग ऑफ democracy, कि आखिर एक व्यापक जो अर्थ है वह क्या हो सकता है आधुनिक युग में, व्यापक अर्थ क्या है। सो ये हो गया what is democracy and why democracy. ये है आपका पूरा चैप्टर। एक एक करके चीजों को समझेंगे। अब देखो, सबसे पहले तो मैं आपको इस शब्द का अर्थ बताऊँ, एनसीईआरटी में नहीं है बट हमें थोड़ा सा पढ़ना है, है ना। देखो बच्चों कि जब हम इस वर्ड, हम इस democracy की बात करेंगे तो इसका मतलब क्या है, ये जो शब्द है वह कहाँ से लिया गया है। तो देखो इसमें दो जो वर्ड है वह छुपे हुए हैं। एक तो वर्ड है आपका जो ये आपका डेमो दिख रहा है ना, इसमें वर्ड है डेमोस। क्या है इसमें, डेमोस वर्ड। और एक जो वर्ड है जिससे क्रेसी बना हुआ है ये है आपका क्रेटोस, ये है आपका क्रेटोस, ठीक है। तो जब हम डेमोस की बात करेंगे बच्चों तो डेमोस का क्या अर्थ है, डेमोस का क्या अर्थ है, the word democracy come from the Greek word demos, ठीक है। तो आपका जो डेमोस है ये कौन सा वर्ड है, ये आपका ग्रीक वर्ड हो गया। तो इसका मतलब क्या है, मीनिंग पीपल, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, लोग, व्यक्ति।
एंड जब हम क्रेटोस की बात करेंगे, क्रेटोस मीनिंग पावर, ठीक है, so democracy can be दो thought of a power of the people. So यहां पर क्रेटोस का मतलब क्या हो गया बच्चों? पावर या शक्ति या सत्ता। पावर, शक्ति वर्ड इतना सही नहीं होगा क्योंकि यहां पर हमें बात तो सत्ता की करनी है। तो यहां पर अगर हम इन दोनों अर्थों को जोड़ दें, लोग और शक्ति और सत्ता, तो एक ऐसा सिस्टम बना लेना, एक ऐसा सिस्टम बना लेना जिसमें कि क्या है कि लोगों के हाथ में सत्ता हो। एक ऐसा सिस्टम बना लेना जिसमें जो शक्ति है, शक्ति का स्रोत जनता हो, शक्ति का स्रोत जनता हो। अब ये जो मैंने एग्जैक्ट वर्ड लिखा है ना, ये UPSC ने पूछा था, ठीक है, ये बच्चों UPSC ने पूछा था। तो हम we the people of India याद आ रहा है क्या है ये we the people of India, हम भारत के लोग, क्या है ये we the people of India? ये बच्चों अगर आपने हमारी संविधान की प्रस्तावना पढ़ी है, अगर आपने संविधान की जो प्रस्तावना है, जो हमारा प्रियम्बल है, आपने इसको पढ़ा है, तो ये शुरुआत यहीं से होती है, we the people of India, और यही हमारी democracy की पहचान है, ठीक है, यही हमारी democracy की पहचान है। सो, यहाँ पर हमने समझ लिया कि आखिर ये जो शब्द है वह कहाँ से लिया गया। सो, इसका मतलब क्या है? System in which the government of a country is elected by the people, मतलब एक ऐसा सिस्टम जिसमें जो ये सरकार है वह कैसी है बच्चों, लोगों के द्वारा चुनी हुई है। सरकार जो है वह लोगों के द्वारा चुनी है, ये चुनी गई है। अब आगे देखो, एक और बात सुनो। अच्छा, जब हमने गवर्नमेंट पढ़ा था तब हमने गवर्नमेंट का मतलब क्या जाना था कि गवर्नमेंट का मतलब है, सरकार का मतलब है एक ऐसे, एक ऐसा ग्रुप ऑफ पीपल, लोगों का ऐसा समूह जिसके पास अथॉरिटी हो, जिसके पास अधिकार हो, अथॉरिटी हो किस चीज की, गवर्न करने की, शासन करने की। और democracy में ये अथॉरिटी हम प्रोवाइड करते हैं, लोग प्रोवाइड करते हैं, इसलिए वी द पीपल पहले आता है। और इसलिए UPSC पूछता है कि भारतीय संविधान में शक्ति का स्रोत क्या है, ठीक है, पावर जो मिली है, जो सत्ता है जो गवर्नमेंट की, उसका जो सोर्स है वह क्या है। So we the people of India, मतलब लोग सोर्स है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है डेमो में, ये जो डेमोज वर्ड है ना जो हमने ग्रीक से लिया है, ये इंपॉर्टेंट है, समझे। तो ये हो गया लोकतंत्र। अब तक आपने लोकतंत्र के बारे में बहुत कुछ पढ़ा, वो सारा कुछ रिकॉल कर लेना, उसको भूल नहीं जाना, उसको इंटरलिंक कर लेना है, क्योंकि समटाइम्स हो सकता है आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए जो कि केवल इससे ना सॉल्व हो, जो कि एक ऐसा क्वेश्चन हो जो कि आपको सब कुछ मिला के, देखो कभी भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा कि लोकतंत्र की क्या विशेषता है, आपने चारों विशेषताएं लिख दी, सबके साथ एग्जाम्पल लिख दिए, करंट अफेयर से कनेक्ट कर दिया। क्वेश्चन जब आता है बच्चों में इंटरलिंक होता है, आपसे कई चीजों को लिंक करके पूछता है, इंटरकनेक्टेड होता है। तो देखो, देखो जैसे मेंस का क्वेश्चन है, लोकतंत्र एक आधुनिक उदारवादी विचारधारा है, democracy is a modern liberal ideology. तो ये देखो उदारवादी क्यों है, हम पहले इसके पहले पढ़ चुके हैं। थोड़ा सा आपने लगभग, अगर मैंने यहाँ पर आपको 200 शब्द दिए, आपने इसे 30 वर्ड में ये बता दिया।
लगभग थर्टी वर्ड में, और यही आपकी भूमिका भी हो गई, है ना, ये आपका स्टार्टिंग का पॉइंट हो गया, भूमिका हो गई। जिसके मूल आदर्शों के रूप में व्यक्ति की गरिमा, ध्यान रखना democracy एक ऐसा रूप है जिसमें लोगों की सुनी जाती है, तो व्यक्ति की गरिमा तो है ही। व्यक्ति की गरिमा एक ऑटोक्रेसी में नहीं होगी, एक डिक्टेटरशिप में नहीं होगी, मोनार्की में नहीं होगी, लेकिन democracy में तो होगी, है ना। तो स्वतंत्रता, समानता, न्याय और शासन व्यवस्था, चार बातें यहाँ पर लिखी है। Include respect of for dignity of the individual, freedom, equality and justice, and the governance based on the consent of the general public. अच्छा ये बताओ, लास्ट हम इस बात को पढ़ चुके हैं कि एक जो जनता, जनता की सहमति, लोकतंत्र का आधार क्या है? कंसेंट ऑफ द पीपल। क्या है लोकतंत्र का आधार? अगर हम ये कहें consent of the general public या पीपल, लोगों ने ये सब पढ़ चुके हैं, इसका हर एक वर्ड हम बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं। अब आप पर डिपेंड करता है सभी के बारे में तीन तीन लाइन लिखो ना। अब जैसे आपने सुना व्यक्ति की गरिमा और सम्मान, आप इसको लिखो, हमारी प्रस्तावना में भी ये सारे मूल्य हैं, यहाँ से शुरुआत करो। इसके अलावा देखो समानता और न्याय, तो जो लाइन आपको पता है कि भाई न्याय की पूर्व शर्त ही समानता है, हमारे मूल अधिकारों में इनकी बात की गई है, प्रस्तावना में इतने न्याय की बात की गई, उसको लिखो। शासन व्यवस्था आम जनता की सहमति पर आधारित को शामिल, चर्चा ही करनी है, कुछ ऐसा तो है नहीं कि बहुत ज्यादा चर्चा करनी है। चर्चा का मतलब होता है आपको इसके संबंध में जो आ रहा है उसको आप एक सिस्टमेटिकली वे में कवर कर लें, ठीक है, एक सिस्टमेटिकली वे में कवर कर ले। तो इसका इंट्रोडक्शन लिखे, इसके लास्ट में लिखे एंड इसके बीच में जो जो इसमें पूछा है उसको एलोबरेट कर दें। कोशिश करना लिखने की, खराब आंसर लिखना, सबसे खराब लिखना, पर लिखना, ठीक है। यही से शुरुआत होगी बच्चों। अब आगे अब चलते, हर एक चीज मैं पढ़ा चुकी हूँ, देख लो, ठीक है। ये हो गया, इसका अर्थ हो गया। अब इसके अर्थ के आधार पर, इसके अर्थ के आधार पर चलो एक क्वेश्चन पूछती हूँ, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है कि ब्रिटेन है फ्रांस, कहां पर इसकी शुरुआत होती है, पहले हम इसको समझते हैं, एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन हम एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ते हैं। With reference of the phase of the expansion of democracy, अगर हम एक्सपेंशन यानी एक्सपेंशन का मतलब क्या होता है, विस्तार, है ना। अगर हम विस्तार की बात करें लोकतंत्र की, तो दो स्टेटमेंट है। फर्स्ट है the progress toward democracy in France start before the Britain. France में लोकतंत्र की दिशा में प्रगति ब्रिटेन से पहले हो गई थी फ्रांस में। The progress toward democracy in the Britain was very slow. Britain में लोकतंत्र की दिशा में जो प्रगति है वह बहुत ज्यादा धीमी थी। तो इसका जो आंसर है वह क्या होगा, क्या होगा इसका आंसर? देखो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर है, ठीक है। फ्रांस में जो प्रगति है वह ब्रिटेन से पहले नहीं हुई थी, और जब फ्रांसीसी क्रांति होती है 1789 में, तो वहां पर आपको याद रखना है कि वो जो democracy उस वक्त फॉर्म आया था वो स्थिर बिल्कुल भी नहीं था, स्टेबल ही रहा, आया गया आया गया आया गया, इस तरह से जो है वह होता रहा। तो यहाँ पर अगर करेक्ट इंफॉर्मेशन है तो सेकंड इंफॉर्मेशन जो है वह करेक्ट है। अब देखो एक और प्रश्न मैं आपसे पूछती हूँ, अब ये थोड़ा सा चूंकि इस चार सेंटेंस का था इसलिए मैंने दो सेंटेंस का आपसे पहले पूछ लिया।
अभी हमने केवल democracy का अर्थ जाना है, लेकिन अगर हम एक्सपेंशन की बात करें कि 1990, 80 या फिर नाइनटीन सेंचुरी के बाद कैसे जो है democracy का एक्सपेंडेशन, एक्सपेंशन होता है, तो यहाँ पर ट्वेंटी सेंचुरी की बात की गई थी, वो full, the, full of the kind of the story of transition from one to another form of government. अगर हम ट्वेंटी सेंचुरी की बात करें, अ, तो यहाँ पर बीसवीं शताब्दी में क्या हो रहा था कि जो ट्रांजिशन है, जो बदलाव है, वह हो रहा था और बहुत सारे जो देश है वह एक दिशा से, एक फॉर्म से निकलकर दूसरे में जा रहे थे। फॉर एग्जाम्पल, किसी के यहाँ मोनार्की थी, वो लोकतंत्र को अपना रहा था, किसी के यहाँ लोकतंत्र था, वहां पर सेना ने कब्जा कर लिया और वो क्या कर रहा था, फिर डिक्टेटरशिप, तानाशाही, मिलिट्री रूल को कर रहा था। ऐसे ही किसी के यहाँ दूसरा फॉर्म था, वो तीसरे फॉर्म को लेकर आए। तो ये जो ट्वेंटी सेंचुरी, आज, आज बहुत सारे देशों ने लोकतंत्र अपनाया कि शुरुआत से ऐसा था, शुरुआत से ऐसा नहीं था, ठीक है। तो देखो यहाँ पर चार जो है वह स्टेटमेंट दिए हैं। पहला कहता है कि बीसवीं सदी में लोकतंत्र का विस्तार हुआ, पूरे बीसवीं सदी में लोकतंत्र का ही विस्तार होता रहा। सेकंड कहता है French revolution secure and stable democracy in France. देखो मैंने इसका आंसर आपको पहले ही बता दिया। क्या 1789 में जो फ्रेंच रेवोल्यूशन होता है, क्या था इसका नारा फ्रेंच रेवोल्यूशन का, बताओ जरा। तो फ्रांसीसी क्रांति ने फ्रांस में एक सुरक्षित और लोकतंत्र की स्थापना कर ली, स्थिर था इसका लोकतंत्र। Third is in Britain the progress toward democracy start much before the French Revolution. Britain में लोकतंत्र की दिशा में प्रगति फ्रांस के बहुत पहले हो गई थी। अब देखो इसमें क्या कह रहा था कि फ्रांस की, फ्रांस में प्रगति पहले हो गई थी ब्रिटेन से, गलत हो गया ना, दोनों चीजें अपोजिट लिखी है। भारतीयों को सार्वभौमिक वयस्क का मधिक-, जो मताधिकार है, यूनिवर्सल एडल्ट जो फ्रेंचाइज है, वो 1950 में मिल गया था, ठीक है। सबसे पहला देखो, सबसे पहला जो है बच्चों ये कह रहा है, देखो पूरी बीसवीं शताब्दी में ऐसा नहीं हुआ था, उसके पीछे कारण था क्योंकि देखो जब ब्राजील, पेरू, अर्जेंटीना, इजिप्ट, इन सब की हम बात करें तो यहाँ पर डेमोक्रेटिक नहीं बल्कि कोई और अदर फॉर्म ही था जो वहां पर फॉलो किया जा रहा था। तो बीसवीं शताब्दी में केवल ऐसा नहीं हुआ कि democracy का ही एक्सपेंशन होता रहा। सेकंड, फ्रेंच रेवोल्यूशन लेकर तो आया democracy का फॉर्म, लेकिन वही हुआ नहीं हुआ, होता गया धीरे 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 ऐसे करके कभी लोकतंत्र की कुछ शर्तें लागू की गई, कभी नहीं लागू की गई। तो एक स्टेबल, एक स्थिर और एक सिक्योर, एक सुरक्षित लोकतंत्र तो नहीं था, बहुत बाद में आया वो, ठीक है। थर्ड बिल्कुल सही है कि ब्रिटेन में शुरुआत पहले हुई और भारत में 1950 में जो एडल्ट फ्रेंचाइज ये दिया गया। तो यहाँ पर बच्चों आपको करेक्ट बताना है, थ्री एंड फोर कहाँ लिखा है, बस यही है आंसर। आ गया समझ में? तो ये कुछ ऐसी बात है जो एनसीईआरटी में नहीं थी, हमने पूरे विश्व लेवल पर देखी। अब हम आते हैं लोकतंत्र के एक डेफिनेशन पर, और जैसे ही आपको इस डेफिनेशन का आंसर मिलेगा वैसे ही आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा, कुछ नहीं है चैप्टर में, ठीक है। अब देखो कैसे कुछ नहीं है। It is defined as a form of the government. देखो कुछ मैं ब्लॉक बनाऊंगी, फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट Where rurals are elected by the rurals are elected by the choice of the people. जैसे ही आप इन चार शब्दों को देखेंगे ना, जैसे ही बच्चों आप इन चार शब्दों को देखेंगे, आपको इस क्वेश्चन का, आपको इसका आंसर जो है वह मिल जाएगा। सबसे फर्स्ट जब बच्चों हम फॉर्म की बात करते हैं, ठीक है, कि आखिर जो, जो लोकतंत्र है वह एक ऐसे सिस्टम को डिफाइन करता है, लोकतंत्र शासन का ऐसा रूप है जिसमें शासकों का चुनाव लोग करते हैं, ठीक है। यहां पर मैं थोड़ा सा इसको डेफिनेशन को लिख देती हूं कि लोकतंत्र मेन डेफिनेशन है, इसलिए इसको हिंदी में भी लिखना जरूरी है। लोकतंत्र शासन का ऐसा रूप है, लोकतंत्र शासन का ऐसा रूप है जिसमें शासकों का चुनाव लोग करते हैं, ठीक है, जिसमें शासकों का चुनाव लोग करते हैं। एक पेज पर हिंदी वाले बच्चे इस डेफिनेशन को लिख लो और जो जो मैं बातें बता रही हूं वो वो आपको ऐसे ब्लॉक करके और वहां लिखते जाना है। तो देखो सबसे फर्स्ट क्या कहता है, फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट। सबसे पहली बात है फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट, ठीक है। तो आखिर ये देखो कि अगर हमें कह रहे हैं कि शासन का रूप है, ऐसा रूप है, तो ये कैसा रूप होगा, what form of the government. सबसे पहला, पहला क्वेश्चन हमारे दिमाग में उठता है, what form of the government, what form of the government, आखिर ऐसा कौन सा रूप होना चाहिए। जैसे इसका आंसर मिलता है democracy की एक डेफिनेशन, एक, एक प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। सेकंड, इस वाले ब्लॉक पर आओ, रूरल्स पर आओ, रूलर्स, रूरल्स पर, शासकों पर, है ना। ये बताओ अच्छा, हु आर द रूरल्स। जब हम शासकों की बात करते हैं, हु आर द रूरल्स, कौन होंगे आखिर ये, हु आर द रूरल्स, शासक जो है वह कौन होंगे। तीसरी बात होती है इलेक्टेड की, ठीक है, कि अगर लोगों के द्वारा चुने हुए, तो ये जो इलेक्शन है, what kind of election, what kind of election, what kind of election, ऐसे कौन से इलेक्शन होंगे, कौन सा प्रकार होगा इलेक्शन का जिसे हम कहेंगे कि ये डेमोक्रेटिक तरीका है, ठीक है। देन देखो इसका आंसर क्या आता है कि एक डेमोक्रेटिक इलेक्शन होना चाहिए। अब देखो डेमोक्रेटिक क्या है, हमें एक डेफिनेशन मिल गई है already, they define as a form of the government where rulers and are, are elected by the choice of the people. एक डेफिनेशन है, लेकिन इस डेफिनेशन का जब पोस्टमार्टम करोगे, एक एक शब्द को समझोगे, तब जाके सही तरीके से, अ, आप समझोगे democracy को। तो democracy में फॉर्म क्या होगा आखिर, रूरल्स जो है वह शासक कौन होंगे, कैसे चुने जाएंगे, ये अगली बात आती है। व्हाट काइंड ऑफ इलेक्शन, कि जिसे आप डेमोक्रेटिक इलेक्शन कहोगे। एंड, एंड इसमें नेक्स्ट है बच्चों कि अगर हम व्हाट काइंड ऑफ इलेक्शन की बात करें तो इसमें क्या होना चाहिए, one person one vote one value होना चाहिए, ठीक है। इसमें क्या व्हाट काइंड ऑफ इलेक्शन, इसमें चार बातें हैं, ठीक है। इसमें क्या है बच्चों, ये जो है ना, इसमें चार बातें हैं। अरे क्या हो गया, इसमें चार बातें हमें पढ़नी है। सबसे first what kind of election में सबसे फर्स्ट क्या है कि जो एक डेमोक्रेटिक उसे कहेंगे जिसमें मेजर जो डिसीजन है ये कौन लेगा, ज्यादातर जो डिसीजन है major decision by elected leaders, by elected leaders, जो चुने हुए लोग हैं यही फैसला ले, इस तरह का जो डेमोक्रेटिक है उसे हम कहेंगे। सेकंड है आपका free and fair electoral process होना चाहिए, free and fair electoral process होना चाहिए। इन सब की English, इन सब की जो हिंदी है वह इस पेज पे लिखी हुई है बच्चों, ये देखो, ये चारों बातें, ठीक है, जुड़ती कहाँ से है वो मैं आपको समझा रही हूँ। Free and fair electoral process होना चाहिए, एक स्वतंत्र और निष्पक्ष जो चुनावी पद्धति है वह होना चाहिए, प्रक्रिया होना चाहिए। थर्ड है one person one person one vote and one value, and one value, ठीक है। और फोर्थ कहता है कि rule of law and respect their rights, विधि का शासन हो, rule of law and respect their. अच्छा ये बताओ, नोट्स बना रहे हो कि नहीं? नोट्स बनाते रहो, है ना, नोट्स बनाते रहो, समझ में आ रहा है? नोट्स बनाते रहो, खुद से नहीं बना पाओगे, खुद से बनाओगे तो समरी जैसे लिखोगे, हो सकता है कि कुछ जो ऐसी चीजें जो आपके लिए इंपॉर्टेंट थी उन चीजों को छोड़ दो, तो इसलिए नोट्स बनाते रहो प्लीज, ठीक है। तो देखो बच्चों हमने ये पढ़ा, अब इसके आगे देखो लास्ट आपका बचता है कि जब हम लोगों की बात करेंगे, हु आर द पीपल, ये लोग कौन है, हु आर द पीपल, तब हम देखते हैं कि लोग जो है वह ऐसे हैं जिनके पास क्या है, one person one vote one value का मूल्य है। तो देखो जब ये आप सॉल्व कर लोगे, ये डेफिनेशन आप सॉल्व कर लोगे, आपका जो क्वेश्चन, आपका जो ये, अ, अ, चैप्टर है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल देखो कुछ बातें और बताती हूँ कि जब हम इलेक्शन की बात करेंगे कि इलेक्शन किस तरह का होगा, तो आगे हम देखेंगे major decision by elected leader. पहली बात हो गई कि जो प्रमुख फैसले वे निर्वाचित नेताओं के द्वारा लिए जाने चाहिए।
अब फॉर एग्जाम्पल हम पाकिस्तान की बात कर लें, हर एक देश खुद को लोकतांत्रिक देश कहना चाहता है, पर क्या वो ऐसी शर्तें पूरी करता है जो एक लोकतंत्र के लिए हो? सो देखो बच्चों, यहाँ पर क्या है कि मान लो वहां पर सैनिक तख्ता पलट हो गया, मिलिट्री रूल आ गया, आपका जो डेमोक्रेटिक था या फिर जो संसद थी, पार्लियामेंट थी, वह डिसमिस हो गई, उसको भंग कर दिया, अब फैसले मिलिट्री ले रहा है। तो क्या आप उसको कहोगे कि नहीं है तो एक सरकार? आप ये कह दोगे कि नहीं सरकार तो है, चुनाव तो हुए थे, लेकिन डिसीजन वो आदमी कहाँ ले रहा है जिसे आपने चुना था, डिसीजन तो कोई और ले रहा है, तो लोकतंत्र नहीं हुआ। सेकंड बात पे आओ, हमने कहा free and fair electoral process होने चाहिए। हमने कहा कि देखो चीन में जो है एक तरह से एक ही पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी, हमेशा उसी की सरकार बनती है, और अगर कोई और पार्टी को चुनाव लड़ना होता है तो उसे परमिशन लेने होती है इस पार्टी से, कम्युनिस्ट पार्टी से। तो अगर आपके पास सही मायने में आपको जो हम कहें कि एक राजनीतिक रूप से आपके पास विकल्प कहाँ है, आपके पास किसी एक और पॉलिटिकल पार्टी को चुनने का विकल्प है नहीं है, और विकल्प नहीं है, और उसके अलावा अगर एक पार्टी दूसरी पार्टी से ले रही है, हमेशा वही एक ही पार्टी जीत रही है, तब भी वहां कहाँ लोकतंत्र है। तो भले वहां चुनाव हो रहे हैं, रेगुलर हो रहे हैं, सरकार आ रही है, लेकिन फिर भी चूंकि लोग नहीं है, वो वो लोग आपके लिए फैसले नहीं ले रहे हैं, एक दबाव है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं है, सभी को समान और जीत हार के अवसर नहीं है। कुछ रिपोर्ट्स कहती है कि भारत में लगभग 80 फीसदी, 70 से लेकर 80 फीसदी जो ऑलरेडी सत्ता में है वो लोग हार जाते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हमारे fair free and fair election है। इसका मतलब क्या है कि लोग उन लोगों को चुनते हैं और उनको हटा देते हैं जो सही काम नहीं कर रहे। तो ये एक प्रॉपर democracy हो गई, ठीक है। और आगे देखो, rule of law and respect their right. हमने चुन तो लिया, मान लो हम अभी उदाहरण लेंगे आगे मैक्सिको का, जिम्बाब्वे का, कि वहां के जो राष्ट्रपति है वे आते हैं, संविधान को ही पलट देते हैं। हालांकि आपने ही उन्हें सेलेक्ट किया था, आपने ही उन्हें इलेक्ट किया था कि ठीक है जाओ शासन करो, लेकिन वो चुने तो उसी ढंग से गए, लेकिन उसके बाद फिर वो ऑटोक्रेसी, उनकी जो डिक्टेटरशिप है वो लागू हो गई। और उस डिक्टेट उस डिक्टेटरशिप के बाद क्या हुआ, उन्होंने लोगों के अधिकारों में ही कमी कर दी, ना वो स्पीच दे सकते हैं, ना लोग संगठन बना सकते हैं, ना वो क्रिटिसाइज करते, हर चीज पर बैन लगा दिया। तो एक पक्ष तो पूरा हो गया, लेकिन दूसरा पक्ष जो है वह डब्बा गोल था। तो अब ऐसे में क्या उसे लोकतंत्र कहोगे? नहीं कहेंगे। तो हम बस कुछ एग्जाम्पल्स से इन चार चीजों को समझ लेंगे, ठीक है। और बस एक हम ये देख लेंगे कि भाई ईरान की देखो one person one vote one value की बात आ गई। मान लो ईरान में ऐसा किया गया कि महिलाओं को वोट देने का राइट ही नहीं था 2015 तक। जब आप पुरानी एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो उसमें यही लिखा कि अधिकार ही नहीं था। 2015 के बाद जब बुक अपडेटेड हुई, 15 हो चुका था, तो उसके बाद महिलाओं को वहां अधिकार दे दिया गया राइट टू वोट का। बट बट अगर मान लो 100 में से आप 50 लोगों को पहले ही बाहर कर रहे हैं कि वो नहीं देंगे, उनको राइट टू वोट नहीं है, वोट का अधिकार नहीं है, तब क्या ये लोकतंत्र हुआ? नहीं हुआ है ना। हम इन चीजों को बस ऐसे ही समझते जाएंगे। प्लीज एक स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में भी नोट्स बनाओगे, है ना।
चलो अब हम शुरू करते हैं और हम सबसे फर्स्ट पढ़ेंगे major decision take by major decision take by elected leaders. ठीक है, तो फीचर्स ऑफ democracy में सबसे फर्स्ट हमें यही देखना है, major decision by the elected leaders. First देखो, सबसे फर्स्ट मेजर डिसीजन लिख लो साथ साथ, सिर्फ बोर्ड ना नहीं देखना है आप सभी को, ठीक है। Major decision by the elected leader. अब इसको समझो, सबसे फर्स्ट देखो, सबसे फर्स्ट हम एक एग्जाम्पल लेते हैं जो कि मैंने आपको अभी शॉर्ट में बताया पाकिस्तान का, ठीक है। पाकिस्तान में हुआ क्या, पाकिस्तान में देखो पहले जो है वह व्यवस्था एक चल रही थी संसद की, पार्लियामेंट की, लेकिन उसके बाद जनरल परवेज मुशर्रफ, नाम सुना होगा आप सभी ने, जनरल परवेज मुशर्रफ, ठीक है, इनकी अगुवाई में बच्चों 1999 में क्या हो गया, मिलिट्री शासन एक तरह से लागू हो गया, सेना के द्वारा तख्ता पलट कर दिया गया, ठीक है। इस तख्ता पलट का क्या मतलब है कि पहले मान लो संसद निर्णय ले रही थी, अब जो है इन्होंने वहां की संसद को भंग कर दिया, वहां की पार्लियामेंट को भंग कर दिया, ठीक है, डिसमिस कर दिया और उसके बाद खुद आ गए सत्ता में। तो जनरल परवेज मुशर्रफ जो है, एक कंडीशन हम देखते हैं 1999 की। अब देखो इसके आगे क्या है बच्चों कि इस वक्त क्या है कि जो यहाँ की चुनी हुई सरकार थी उसका क्या हुआ, तो जो इलेक्टेड गवर्नमेंट थी यहाँ की, ठीक है, वो उसे डिसमिस किया, भंग कर दिया, उसकी जगह इन लोगों ने शासन कर लिया, डिसमिस हो गया। एंड देखो कि खुद को चीफ एग्जीक्यूटिव घोषित कर दिया, मुख्य कार्यकारी, कि अब जो सारा कार्यभार है वह हम देखेंगे। चीफ एग्जीक्यूटिव, चीफ एग्जीक्यूटिव यानी मुख्य कार्यकारी घोषित कर दिया जनरल परवेज मुशर्रफ ने खुद को। मुख्य कार्यकारी अधिकारी की सारी चीजें हम देखेंगे, हम मॉनिटरिंग करेंगे, ठीक है, इतना हो गया। अभी तक तो यही हो रहा था। इसके बाद इन्होंने क्या किया कि जनरल परवेज मुशर्रफ ने खुद को राष्ट्रपति घोषित कर दिया वहां का, कि अब जो है मैं राष्ट्रपति हूं, प्रेसिडेंट हूं। तो इन्होंने क्या किया, ये प्रेसिडेंट बन गए वहां के। यहां तक तो चीजें फिर भी ठीक थी, आगे जानते हो चीजें क्या हुई, आगे जो है इन्होंने और भी ज्यादा सख्ती जो है वह घोषित की। और इसके बाद देखो इन्होंने करवाया, जब ये राष्ट्रपति बन गए ना, इन्होंने करवाया जनमत संग्रह। ये बताओ जनमत संग्रह जो है ये आपका प्रत्यक्ष का डायरेक्ट democracy का टूल है या फिर इनडायरेक्ट democracy का टूल है? तो बच्चों यहां पर इन्होंने क्या किया, जनमत जो संग्रह है वो करवाया, रेफरेंडम।
लेकिन यहाँ के जो मीडिया हाउसेज है, जो यहाँ के और एनजीओ थे, जो यहाँ के और भी सोशल एक्टिविस्ट थे, उनके द्वारा ये कहा गया कि यहाँ पर ये जो जनमत संग्रह है इसके आंकड़े गलत हैं और जनमत संग्रह को ठीक तरीके से नहीं करवाया गया है, मतलब बायस्ड है और साथ ही लोगों के साथ जोर जबरदस्ती भी की गई है कि वह क्या करें, इन जनरल जो परवेज मुशर्रफ थे इन्हें ही प्रेसिडेंट बना रहने दे। ठीक है, अब देखो इसके बाद क्या हुआ बच्चों कि इसके बाद इन्होंने कहा काफी सारे चेंजेस कर दिए राष्ट्रपति बनने के बाद, ठीक है, और ये अगले पांच साल के लिए आ जाते हैं। और इसके बाद इन्होंने कहा कि भाई लोगों ने मुझे चुना है, और इसके बाद इन्होंने एक ऑर्डर जारी किया जिसे लीगल फ्रेमवर्क कहा गया। क्या कहा गया? जिसे लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर कहा गया। और इस लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर में, इस लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर में ये रेफरेंडम इन्होंने 2000 के आसपास कराया, ठीक है, 2000, 1919 और ये 2002। तो यहाँ पर इन्होंने रेफरेंडम कराया बच्चों, ठीक है। अब देखो ये जो लीगल फ्रेमवर्क था इसमें इन्होंने क्या-क्या चीजें जो है वह चेंज की, इसमें इन्होंने पूरा कॉन्स्टिट्यूशन ही चेंज कर दिया। पाकिस्तान में फिर से सुनो, जो बच्चे अपनी रिदम तोड़ बैठे हो, पाकिस्तान की एक घटना हम पढ़ रहे हैं जिसमें कि 1919 में जनरल परवेज मुशर्रफ जो है इनकी अगुवाई में मिलिट्री रूल आ जाता है और जो पहले से यहाँ पर इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसको डिसमिस कर दिया गया। और इसके बाद इन्होंने चीफ एग्जीक्यूटिव खुद को घोषित किया और आगे जाके ये राष्ट्रपति बन बैठे और फिर कहा कि इन्होंने रेफरेंडम कराया और कहा कि जनता जो है वह कुछ और चाह रही है और यहाँ पर लीगल फ्रेमवर्क एक ऑर्डर जारी किया। यहां तक तो चीजें फिर भी ठीक थी। अब जब इन्होंने सारी चीजों को बदलाव करना शुरू कर दिया, ठीक है, अब ये बदलाव कैसा था, इन्होंने कहा लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर में कि अब जो कॉन्स्टिट्यूशन है देखो वो चेंज कर दिया, संविधान ही बदल दिया। इन्होंने क्या किया बच्चों, संविधान बदल दिया, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दिया, ठीक है। साथ ही देखो इसमें क्या कहा कि प्रेसिडेंट को ये राइट है, प्रेसिडेंट को राइट दिया गया, अधिकार था कि वह नेशनल एंड जो प्रोविंशियल वहां पर सिस्टम था, ठीक है, असेंबली थी, उसको डिसमिस कर सके। प्रेसिडेंट को क्या राइट था, यहां पर तो डिसमिस किया ही था, अब लेकिन इनके पास कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हो गया क्योंकि इन्होंने चेंज कर दिया, तो ये डिसमिस कर सकते थे जो भी राष्ट्रीय और प्रांत स्तर पर सरकारें थी, नेशनल एंड प्रोविंशियल, प्रोविंशियल, ठीक है, असेंबली, इसको डिसमिस कर सकते थे। अब लगाते हैं एक बड़ा सा प्रश्न चिन्ह। अब यहाँ पर हालांकि कहीं ना कहीं आपने देखो कहा कि भाई जनमत संग्रह हुआ था और लोग जो है वह इन चीजों को बर्दाश्त कर रहे थे। अब आपसे एक प्रश्न कि क्या यहाँ पर लोकतंत्र है? अब बताओ, अब प्रश्न चिन्ह क्या उठ गया, क्या यहाँ पर democracy है? है democracy? democracy क्यों नहीं दिखाई दे रही? democracy क्यों नहीं दिखाई दे रही बताओ? democracy इसलिए नहीं दिखाई दे रही बच्चों क्योंकि यहाँ पर इनके द्वारा जो ये दो काम किए गए ना, कि एक तो यहाँ पर इन्हें डिसमिस कर दिया और यहाँ पर इसको राइट क्या हो गया प्रेसिडेंट को कि उनके द्वारा नेशनल एंड जो प्रोविंशियल असेंबलीज थी उसको भी डिसमिस कर दिया। तो अब democracy की जो परिभाषा थी उसमें क्या लिखा है? democracy की जो परिभाषा थी वो क्या कहती है? ये परिभाषा कहती है चॉइस ऑफ द पीपल। ये परिभाषा क्या कह रही थी कि ऐसी सरकार हो जो लोगों के द्वारा पसंद हो और जिसे चुना गया हो वही असल में निर्णय ले। क्या कहा था हमने यहाँ पर कि major decision by the elected leader, है ना, जो मेजर डिसीजन है वह उन लोगों के द्वारा लिए जाए जो कि चुने गए हैं, जो कि लोगों ने इलेक्ट किए हैं। पर यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर संविधान है, तो क्या केवल संविधान होना democracy का मतलब है? ठीक उसी तरह से याद करो, मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, फिर से आपको रिकॉल कराती हूँ बिकॉज वो इंपॉर्टेंट है, कि जिन देशों में जो सब, एक तो हो गया democracy, एक वर्ड हो गया कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें हमने ये समझा था कि सभी देश, ठीक है, ऐसे सभी देश डेमोक्रेटिक होंगे जिनके पास कॉन्स्टिट्यूशन होगा, ऐसे देश डेमोक्रेटिक होंगे जिनके पास कॉन्स्टिट्यूशन होगा, है ना। लेकिन क्या ऐसा जरूरी है? हो सकता है कि इनके पास कॉन्स्टिट्यूशन तो है लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में ही चीजें ऐसी है कि प्रेसिडेंट ही सारे नियम लेगा, वही सारे नियम बनाएगा, तो उसमें कहाँ है फिर, उसमें फिर democracy नहीं रह जाती। तो इस तरह से हमने ये समझ लिया, हम इस घटनाक्रम से ये सीखे, ये पहली विशेषता हमारे सामने आई कि अधिकतर जो फैसले हैं वो सभी फैसले उन लोगों के द्वारा लिए जाए, उन लीडर के द्वारा लिए जाए जो कि इलेक्ट किए गए हैं लोगों के द्वारा। आया समझ में? तो यहाँ पर क्या था कि वास्तविक शासक कौन था? वास्तविक शासक तो प्रेसिडेंट हो गए थे, ठीक है। सो यहाँ पर हमें क्या समझ में आएगा, but those elected representative were not really the rulers. मतलब वास्तविक शासक कौन थे? वास्तविक शासक वो नहीं थे जिसे हमने चुना था, वास्तविक शासक कोई और था। तो पहली विशेषता पर हम आ गए कि पहली विशेषता कहती है कि लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की जो शक्ति है वह चुने हुए, अ, जो शासक है उनके पास होनी चाहिए। आ गई समझ में एक विशेषता, एक विशेषता समझ में आ गई। चलो अच्छी बात है, इसको भी लिख दूं ना, major decision by elected leader, proof तो हो गया, ठीक है, प्रूफ हो गया। चलो अब एक क्वेश्चन पूछ लूं कि, कि पहले मैं आपको रीडिंग करवा दूं। चलो ये भी थोड़ा सा देख लो, है ना। सो हमने यहाँ पर क्या पढ़ा कि देखो जो पाकिस्तान के जनरल परवेज मुशर्रफ थे 1999 में इन्होंने मिलिट्री जो है एक तरह से मिलिट्री रूल हो गया और खुद को चीफ एग्जीक्यूटिव घोषित कर दिया, ठीक है। और इसके बाद क्या हुआ, 2000 में इनके द्वारा जो है प्रेसिडेंट खुद को डिक्लेयर कर दिया गया, 5 ईयर के लिए बढ़ा दिया गया कार्यकाल। लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर आता है और यहाँ पर नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबली को डिसमिस करने का राइट प्रेसिडेंट को दे दिया। एंड आफ्टर क्या हुआ कि जो इलेक्टेड कैंडिडेट है vested some power, the the final power rested with the military officer General Musharraf, it shown that the not of a democratic democratic country. तो यहाँ पर ये लोकतांत्रिक कंट्री बिल्कुल भी नहीं थी, ठीक है। तो इसलिए हम इस विशेषता पे पहुँचे, in a democracy the final power lies with those which are elected by the people, ठीक है, कि वास्तविक शक्ति और अंतिम शक्ति उनके पास होनी चाहिए जिन्हें हमने चुना है। आ गया समझ में? इसी तरह से हम सारी चीजों को पढ़ेंगे। अब देखो इसका एक बेस्ट फॉर्म है कि मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ लूँ, आपको समझ में आएगा। चलो क्वेश्चन पढ़ो जरा। Consider the following statement on the legal framework order of 2002 issued by a president in Pakistan. ठीक है कि पाकिस्तान के प्रेसिडेंट के द्वारा जो लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर 2002 में जारी किया गया था उसके बारे में तीन स्टेटमेंट है। फर्स्ट कहता है it amend it amend the constitution of Pakistan, Pakistan के संविधान को संशोधित किया गया। The prime minister was given the power to dismiss the National Assembly, है ना, जो प्रधानमंत्री थे उनको राष्ट्रीय और प्रांतीय सभा जो है उसका डिसमिस करने का शासन वो अधिकार दिया गया। The work of the civilian government was supervise was the by the National Security Council, कि यहाँ पर बच्चों राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की स्थापना भी की गई थी सैनिक सरकार की कार्यों की निगरानी के लिए। क्या होगा इसका आंसर? क्या लग रहा है गलत, क्या लग रहा है अब तक जो पढ़ा? जिन बच्चों को क्लिक नहीं हो रहा है ना, ध्यान रखना आपने एक वर्ड मिस कर दिया, और वो वर्ड क्या था? एग्जैक्टली ये वर्ड प्राइम मिनिस्टर, है ना। क्योंकि हमने क्या समझा था, हमने तो समझा था कि जो प्रेसिडेंट थे वो डिसमिस करेंगे। तो अगर हमें यहाँ पर करेक्ट फाइंड करना है, अगर हम दो जहाँ जहाँ पर है उसको हटा पाए, आंसर तो वैसे भी निकल आता है। आया समझ में? नहीं आया? चलो कोई बात नहीं, आ गया, चलो अच्छी बात है, आ गया तो। अब हम चलते हैं हमारी दूसरी जो विशेषता है, free and fair election competition. Free and fair election competition, हम अपनी दूसरी विशेषता को समझते हैं, ठीक है। चलो ब्लैंक पेज पर समझाती हूं। सबसे पहले देखो बच्चों कि हम एक स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावी मुकाबले की बात अगर हम कर लें, free and fair इलेक्टोरल कंपटीशन, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावी मुकाबला। ठीक है, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावी मुकाबला। तो देखो अब हम यहाँ पर उदाहरण किसका लेंगे, एक ऐसा देश जो कि पाकिस्तान को सहयोग देता है भारत के विपरीत, हम उसकी बात करेंगे, चाइना। देखो चाइना में क्या होता है, अच्छा मैं आपको होमवर्क देती हूँ, आप ये देखिएगा कि चाइना की जो बॉर्डर है वह किस किस देश से लगती है। ठीक है, एक होमवर्क होमवर्क लिख दूं यहाँ पर, बहुत साइड में लिख देती हूँ। आपको एक मैप देखना है बच्चों, ठीक है, और इस मैप में आपको देखना है कि जो चाइना के चारों तरफ कौन कौन से देश है। ठीक है, चाइना की जो बॉर्डर है वह किस किस से लगती है, एक बार ये देखना, एक देश तैयार करो उसके चारों तरफ के। ठीक है, चलो तो अब देखो चाइना की हम बात करते हैं। अब देखो बच्चों यहाँ पर हुआ क्या, यहाँ पर हालांकि इलेक्शंस जो है वह हो रहे थे, एक शर्त है ना कि चुनाव जो है वह रेगुलर होना चाहिए, democracy की एक शर्त है। अब यहाँ पर चुनाव तो जो है वह रेगुलर हो रहे थे एवरी फाइव ईयर, हर पांच साल पर चुनाव हो रहे थे, मतलब रेगुलर रेगुलर थे, नियमित थे। पर रेगुलर के अलावा केवल यही एक शर्त तो नहीं, क्यों? क्योंकि दूसरी बात भी समझ लो। दूसरी बात में क्या था बच्चों कि देखो इसकी जो पार्लियामेंट है जिसमें कि लगभग तीन हजार लोग हैं, होने भी चाहिए, देश का ऐसा विश्व का सबसे बड़ा पॉपुलेशन के अकॉर्डिंगली देश है। यहाँ की जो पार्लियामेंट है जिसे कि राष्ट्रीय जन संसद कहा जाता है, क्या है इसका चाइनीज नेम, बोल भी नहीं पाओगे, चलो खैर मैं बता देती हूँ, National People's Congress, National People's Congress, ठीक है, राष्ट्रीय जन संसद जो है वह इसकी पार्लियामेंट का नेम है। ठीक है, और वैसे क्या है, कवांगो रेमनिन दाई वियावो दाहोई, कितने बच्चों को याद हुआ? तो यहाँ पर देखो बच्चों नेशनल पीपल कांग्रेस यहाँ की पार्लियामेंट है। ठीक है, लेकिन और इसमें लगभग कितने थ्री थ्री थाउजेंड मेंबर्स है। हमारे यहाँ टोटल कितने मेंबर्स है, टोटल जोड़ लो, टोटल जोड़ लो हमारी संसद के, संसद में राज्यसभा और लोकसभा दोनों आएंगे। नेशनल पीपल्स कांग्रेस, ठीक है, ये संसद हो गई। और यहां पर बच्चों इस पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि ये प्रेसिडेंट को अपॉइंट करती है। ठीक है, पावर क्या है कि जो चाइना का जो प्रेसिडेंट होगा इसे अपॉइंट करेगी। एक बात और याद रखो कि अगर अपॉइंट करेगी ना, यहां पर एक पार्टी का शासन है, दैट इज कम्युनिस्ट पार्टी, है ना, यहां पर एक पार्टी का शासन है, communist party, Chinese communist party.
Chinese communist communist party. यहां तक तो सब ठीक है। अब ये देखो कि यहां पर हर एक बार जो है वह चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ही जीत रही है। हालांकि यहाँ पर रेगुलर इलेक्शन हो रहे हैं, लेकिन उसके बाद ही एक ही पार्टी जीतती है। और इसके अलावा क्या है कि अगर किसी और पार्टी को लड़ना है तो यहाँ पर जो कंटेस्टिंग जो कैंडिडेट होंगे, जो और चुनाव लड़ने वाले होंगे, जो कैंडिडेट होंगे, अदर कैंडिडेट्स है ना, या फिर कोई पार्टी होगी, तो इसे जानते हो अप्रूवल लेना पड़ेगा इस पार्टी से। अब ये बताओ कि अगर यहां पर democracy कैसे हुई, अगर यहां पर आपके पास राजनीतिक विकल्प नहीं है, आपके पास पॉलिटिकल, पॉलिटिकल जो पार्टी है आपके पास उसके अल्टरनेट्स नहीं है, विकल्प नहीं है, तो फिर आप इसे डेमोक्रेटिक कैसे कह दोगे? तो अदर कैंडिडेट जो पार्टी है उसे चुनाव लड़ने के लिए चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी से अप्रूवल लेना पड़ता था उम्मीदवार को, और लगभग 2002 से, ठीक है, तीसरी कंडीशन क्या है कि 2002 से दो से हमेशा कौन सी पार्टी जीतती है? कम्युनिस्ट पार्टी। ठीक है, जो कम्युनिस्ट पार्टी है यही हमेशा जीतती है और हमेशा यही गवर्न करती है। अब एक ही पार्टी जीत रही है, आपके पास तो ऑप्शन ही नहीं है कि आप किसी और को जीतो, आप, आप किसी और से, अ, को वोट करो। क्यों है ना? क्योंकि यहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी ही थी जो अन्य पार्टियों को चुनाव लड़ने के लिए अनुमति दे रही थी और हमेशा एक ही पार्टी की सरकार बन रही थी जो कि थी चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। तो अब ऐसे में जब इलेक्शन हो रहे हैं सो केवल इलेक्शन सफिशिएंट नहीं है ना, तो यहाँ पर इलेक्शन तो हो रहे थे एवरी फाइव ईयर रेगुलरली। अच्छा, एक वर्ड तो मैंने लिखा ही नहीं जो कि इंपॉर्टेंट था, इलेक्शन। तो हालांकि चुनाव तो हो रहे थे, लेकिन क्या केवल इलेक्शन सफिशिएंट है? अब एक प्रश्न चिन्ह हम इस पे उठाते हैं कि क्या केवल नियमित चुनाव का होना सफिशिएंट, क्या सफिशिएंट है? क्या आपके पास रियल चॉइस थी? तो प्रश्न क्या उठता है, चाइना जिस तरीके के काम कर रहा था, क्या आपके पास रियल चॉइस थी? आप और ना ही कैंडिडेटों के, ना ही जो भी पार्टी थी उनके पास जीत और हार के समान अवसर थे। जबकि एक डेमोक्रेटिक कंट्री में क्या होना चाहिए, एक डेमोक्रेटिक व्यवस्था में क्या होना चाहिए कि सभी के पास जीत हार के जो है वह समान अवसर होना चाहिए। तो हम, हमने अभी तक क्या देखा कि जो रियल चॉइस थी, real choice between political parties हमारे पास नहीं थी, चाइना में नहीं थी। पॉलिटिकल अल्टरनेट्स, राजनीतिक विकल्पों की उपलब्धता, है ना, हिंदी में भी लिख देती हूँ। जो राजनीतिक विकल्प थे, राजनीतिक विकल्पों की अनुपलब्धता लिखेंगे, या फिर उपलब्धता नहीं है, बात बराबर है, अनुपलब्धता, ओके ओके ठीक है। सो यहाँ पर क्या है, राजनीतिक विकल्पों की उपलब्धता नहीं थी। इसका मतलब क्या है कि अगर आपके पास वन प्लस अल्टरनेट्स नहीं है, that means वो जो है वह democracy नहीं हो सकती। ऐसे तो हर देश खुद को democracy कहना चाहता है, लेकिन वो इस चीज को फॉलो नहीं कर रहा। इसका मतलब क्या, आपके पास एक से ज्यादा राजनीतिक विकल्प नहीं थे। लोकतंत्र निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव पर आधारित होना चाहिए ताकि सत्ता में जो बैठे हुए लोग हैं उन्हें जीत हार का समान अवसर हो। Our democratic must be based on a free and fair election where those currently in the power have a fair chance or losing, है ना। तो जीत हार के समान अवसर हो, तो चुनाव केवल सफिशिएंट नहीं है क्योंकि जीत हार के समान अवसर नहीं थे, जीत और हार के समान अवसर नहीं थे, इस वजह से हम कहेंगे कि चाइना जो है वह डेमोक्रेटिक नहीं। आई बात समझ में? तो पहली बात हमने समझी। पहली विशेषता हमारे सामने क्या आती है कि मेजर जो डिसीजन है वह लोगों के द्वारा लिए जाए। चूंकि पाकिस्तान में ऐसा नहीं हो रहा था क्योंकि जो इलेक्टेड लोग थे असेंबली से उसको तो भंग कर दिया जा रहा था और जो राष्ट्रपति बन गए थे वहां के, ठीक है, उनके द्वारा निर्णय लिए जा रहे थे। और यहाँ पर फ्री एंड फेयर इलेक्शन में हमने समझा चाइना के उदाहरण से कि जब फाइव ईयर पर रेगुलरली इलेक्शन तो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे दूसरी प्रॉब्लम, जरूरी थोड़ी है सब जगह सेम प्रॉब्लम हो। जैसे आपकी लाइफ में हर एक व्यक्ति की जो प्रॉब्लम्स है वो अलग-अलग होती थी। किसी को हो सकता है कि स्वास्थ्य को लेकर परेशानी हो, किसी को मेंटल हेल्थ को लेकर परेशानी हो, किसी को कोई और परेशानी हो, किसी को पढ़ाई को लेकर परेशानी हो, किसी को फाइनेंशियल को लेकर परेशानी हो। तो यहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है लाइफ में। अब आप ठीक उसी तरीके से democracy में भी बहुत सारी प्रॉब्लम है। दो हमने समझ ली, दो और समझ लो आपका, दो और समझ लो आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो देखो चाइना में क्या हुआ बच्चों की चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी चूंकि विकल्प ही नहीं था तो काहे की democracy. चलो एक क्वेश्चन का आंसर दो, नहीं क्वेश्चन का आंसर बाद में देना, पहले इसको पढ़ो, एक बार पढ़ लो, बिना पढ़े तो भाई कुछ नहीं है, पढ़ना तो पड़ेगा थोड़ा सा, है ना। In China to elect member for the country parliament which is called, ये वाला पढ़ लो भाई जो मैंने नाम आपको बताया, नेशनल पीपल्स कांग्रेस, ठीक है। क्या नाम लिखा हुआ है, कितने बच्चों को याद होगा ये नाम? नाम है क्वांगो रैमनिन दाई वियावो दाहुई, दाहुई, ठीक है। चलो देखो, सो बच्चों इलेक्शन जो है यहाँ पर फाइव ईयर पर हो रहे हैं, लेकिन क्या है, candidate need to be a member of Chinese Communist Party और eight of its ally to contest election in twenty, uh, two thousand two and three. Chinese Communist Party.
To communist party use to form the government, हमेशा सरकार यही बना रहा है, हमेशा सरकार यही बना रहा है, ठीक है। सिंस इंडिपेंडेंस 1930, अब देखो यहाँ पर मैक्सिको का भी एक उदाहरण है कि 1930 में, अभी मैक्सिको की बात मैं बाद में करूंगी। तो फिलहाल जो हमने पाकिस्तान का, ए, चा-, सॉरी, जो हमने चाइना का कंटेक्स्ट देखा उसमें आप fair and free electoral competition नहीं था, है ना, where the existing ruling, ruling party has a fair chance to lose is an aspect of democracy. हारने का भी समान अवसर उस पार्टी के पास जो कि अभी सत्ता में है, वही सही लोकतंत्र होगा, ठीक है। क्लियर हुआ? चलो अब हम आगे चलते हैं। अब एक क्वेश्चन का आंसर दो, आप तभी अच्छे से समझोगे। जल्दी से consider the following statement about electoral procedure in India. तीन इसमें सेंटेंस है। फर्स्ट कहता है चीन में देश की संसद नेशनल पीपल कांग्रेस के चुनाव के लिए हर छह साल बाद चुनाव कराती है। China election held after six year of electing country parliament National People Congress. यहाँ पर संसद का नाम गलत भी हो सकता था, ईयर गलत हो सकता है। Before contesting the election, a candidate need to be a approval of Chinese Communist Party. Chinese Communist Party, uh, Communist Party से, uh, approval लेना पड़ता था। And some members are elected by the military. ठीक है, कुछ जो लोग हैं सदस्य सेना के द्वारा चुने जाते थे। आंसर क्या होगा इसका ये बताओ। अच्छा, कुछ बच्चों ने तो जल्दी से क्लिक कर लिया होगा कि यहाँ पर प्रॉब्लम आखिर है कहाँ, कहाँ है इसकी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम कहाँ है इसकी, प्रॉब्लम है सिक्स ईयर में। प्रॉब्लम कहाँ पर है, सिक्स ईयर था या फिर फाइव ईयर था, इतनी सी प्रॉब्लम है। UPSC ने एक क्वेश्चन पूछा, बहुत दिखने में इतना भारी भरकम था कि चार सेंटेंस, वो भी दो दो लाइन के, आधा पेज भर गया, देख के ही सोचा कि हमसे बनेगा नहीं, और उसमें से बाद में पता चला केवल और केवल एक ईयर गलत था, सन गलत था। आपसे वो सन पूछा था। अब आप सोचते रहना, रटते रहना कॉन्सेप्ट और छोड़ देना फैक्ट। इवन इंपॉर्टेंट फैक्ट तो पढ़ने पड़ेंगे भाई, है ना। तो यहाँ पर आपको कितना भी खतरनाक दिखे, आपको लगे कि नहीं अब ये सवाल तो होना ही नहीं है, एक बार उसको ध्यान से पढ़ना। और जो इसके कीवर्ड है ना, देखो जैसे यहाँ गलत हो सकता था, पार्लियामेंट का नेम गलत हो सकता था, अप्रूवल का वर्ड गलत हो सकता था, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की जगह लोग लिखा हो सकता था कि लोगों से सहमति लेनी पड़ती थी, समझ रहे हैं। इलेक्टेड बाय द मिलिट्री ये भी लिखा सक-, लिख सकता था कि are not elected by the military. तो यहाँ पर कुछ ऐसे शब्द है जहां से आपको बच्चों सीखना है। जैसे दिन दिन आप सीखते जाओगे, जितना सिंसियर, देखो सिंसियर रहो स्टडी के लिए। ऑफलाइन क्लास ऐसे तो आप ऑफलाइन क्लास में भी सिंसियर नहीं होंगे, तो ऑफलाइन हो ऑनलाइन हो, मेन जो एक फोकस है, मेन इसका मेन मुद्दा जानते हो क्या है? ऑफलाइन ऑनलाइन का नहीं है, मेन मुद्दा है आपके अपने माइंडसेट का कि आप क्या सोच रहे हो। जिस दिन आप सिंसियर होगे अपने स्टडी के लिए, नहीं मुझे पढ़ना है, ठीक है, तो आप, आपके लिए ऑफलाइन एंड ऑनलाइन मैटर नहीं करेगा, बशर्ते आपको चीज अच्छी प्रोवाइड की, की जा रही हो ना, बशर्ते आपको क्लास अच्छी मिले।
तो यहाँ पर बच्चों आपको सिंसियर होना है, डेली क्लास देख लिया करो, ठीक है। अगर तुरंत नहीं देख पाते आगे पीछे देख लिया, क्योंकि चीजें लिंक जो है वह जुड़ी हुई है, तभी आपका बेसिक स्ट्रांग होगा। तो कंसिस्टेंसी बनाए रखनी है, हमेशा रिवीजन करते रहना। टेस्ट वगैरह जो मैं अभी शुरू नहीं किए हैं, टेस्ट वगैरह भी आपका एप्लीकेशन पर कुछ दिन में लेने लगूंगी। तो आंसर क्या होगा, एक गलत हो गया, दो और तीन जो है वह सही है। पूछा क्या था, करेक्ट पूछा था, ठीक है। दो बातें हम सीख गए, एक क्वेश्चन का आंसर और दे दो। मैक्सिको की थोड़ी सी चर्चा मैंने उसमें की थी ना, जो छोड़ दी थी, यहाँ कर देती हूँ। In China the army has also been given the power to choose the member of parliament. चीन में संसद सदस्यों को चुनने की शक्ति सेना को दी गई थी। A true democracy provide for those in power with a fair chance of losing. सच्चा लोकतंत्र सत्ता में बैठे लोगों को हारने का भी अवसर देता है। मैक्सिको कभी सैन्य शासन के अधीन नहीं रहा। Mexico has once, uh, once been, है ना, once been under a military rule. कभी सैन्य शासन के अधीन रहा नहीं, रहा नहीं, रहा, रहा। बताओ क्या आंसर होगा। चाइना के बारे में तो देखो हम पढ़ चुके, थोड़ी सी मैक्सिको के बारे में भी पढ़ ले। देखो नाइनटीन थर्टी में, नाइनटीन थर्टी से बच्चों जो मैक्सिको है वह स्वतंत्र हुआ, ठीक है। मैक्सिको को स्वतंत्रता मिली, इंडिपेंडेंस मिली। और यहाँ कर, यहाँ पर जो चुनाव है ना वो सिक्स ईयर में होते हैं, छह साल में यहाँ के चुनाव होते हैं, ठीक है। और हालांकि यहाँ पर क्या था कि दो हज़ार के बाद से, अगर हम दो हज़ार के बाद की बात करें तो यहाँ पर, यहाँ पर भी यही प्रॉब्लम थी कि केवल एक ही पार्टी चुनाव जीतती रही। यहाँ पर जानते क्या प्रॉब्लम थी, केवल एक ही जो पार्टी है जिसका नाम था पी आर आई, ठीक है, इंस्टीट्यूशन ऑफ, नाम लिख देती हूं, इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी। हमेशा दो हज़ार के बाद से बच्चों यही जो है पार्टी आती रही, ठीक है। और इस पार्टी ने ऐसी डर्टी ट्रिक्स अपनाई थी कि हमेशा यही चुनाव जीते, लोगों को डराना धमकाना, नामांकन वापस ले लेना, है ना, चुनाव में धांधलेबाजी करवाना, तो ये सारी तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन फिर कहाँ रहा। जब हमने चाइना की बात की वहां पर भी सेम था कि एक ही पार्टी थी। और यहां पर हम देख रहे हैं मैक्सिको में कि जब से ये स्वतंत्र हुआ, हालांकि इंडिपेंडेंट था, लेकिन यहां पर भी केवल एक ही पार्टी। अब एक ही पार्टी है तो यहां पर भी तो आपके पास कहाँ है, विकल्प नहीं है आपके पास, यहाँ भी विकल्प नहीं है। जबकि एक democracy क्या कहती है कि विकल्प होना चाहिए। हाँ, ये बात और है कि ये कभी भी सैन्य शासन के अधीन नहीं रहा, यहाँ पर कभी भी सैन्य शासन नहीं रहा। और यहाँ पर लिखा है कि once been under a military rule. So answer is incorrect पूछा है, इनकरेक्ट ऑप्शन नंबर सी।
इनकरेक्ट पूछा है ऑप्शन नंबर सी। तो लोकतंत्र की क्या, लोकतंत्र की एक शर्त क्या है जिसमें ये फिट नहीं आ रहा कि यहाँ पर लोकतंत्र जो है वह बेस्ड होता है on free and fair election where those currently in power have a fair chance of losing. तो ये यहाँ पर नहीं था क्योंकि एक ही पार्टी जो है वह सत्ता में आ रही थी बार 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 बार। अब हम चलते हैं हमारी तीसरी जो विशेषता है। एक बार चलो, एक बार इसको देखो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाली स्लाइड, और इस स्लाइड से बाकी चीजों को याद कर लेना। देखो इस, ये स्लाइड क्या इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर हमने बात की कि फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या है। अब हम बात करने वाले हैं कि चॉइस ऑफ द जो पीपल है, चॉइस ऑफ द पीपल में one, who are the people, तो ऐसे लोग जो one person one vote and one value की बात करें, ठीक है। तो यहाँ पर हम तीसरी विशेषता की बात करते हैं। एक और विशेषता है फिर कि अब सरकार बन गई तो वो कैसे चलेगी, आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। आ रहा है समझ में, नहीं आ रहा है? आ रहा है, है ना, सुन लिया मैंने, very good. One person one vote one value. अब देखो one person one vote one value, one person one vote one value, ठीक है। अब चलते हैं, इसको समझते हैं। देखो जब हम democracy की बात करेंगे तो इसका मतलब क्या है कि भाई लोगों के द्वारा चुने हुए लोग, और ये लोग जो है सबको समान अधिकार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी एक व्यक्ति जो है वह चुनाव का अधिकार रखता हो लेकिन दूसरे को अधिकार नहीं मिले, या फिर जिसके पास पैसा है उसको ये अधिकार मिले, गरीब जो है उसको अधिकार ना मिले, जो शिक्षित है उसको वोटिंग राइट हो, पर जो अशिक्षित है, ठीक है, जो जिसके पास एजुकेशन नहीं है, धन संपदा नहीं है, उसको ये अधिकार ना मिले। एक जो बहुत बठा, हम कहें कि बहुत धन्ना सेठ है, जो बहुत वेल्दी है, उसको ये अधिकार हो, लेकिन एक पुअर पीपल को ना हो। और वहीं गांधी जी क्या कहते हैं यंग इंडिया में कि मैं इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि गरीब है लेकिन ईमानदारी से अपना कर खा रहा है उसको वोटिंग राइट नहीं दिया जाए। तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का जो कॉन्सेप्ट है ये democracy का पिलर है। democracy का एक मुख्य जो हम अर्थ की बात करते हैं ये क्या है इसमें कि लोकतंत्र के लिए जो भी अब तक जो लोकतंत्र के लिए संघर्ष होते रहे हैं उन सब में अर्थ ये निहित है कि सभी व्यक्तियों को समान माना जाए, सभी पीपल्स जो है वह इक्वल हो, है ना, राइट टू इक्वलिटी, ये सारी बातें हम कर चुके हैं आर्टिकल 14, आर्टिकल 15। सो देखो बच्चों यहाँ पर क्या है मेन जो कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर मैं कुछ एग्जाम्पल्स देती हूँ। अभी तक हमने चाइना, पाकिस्तान की, मैक्सिको की बात कर ली, अब लेकिन यहाँ पर क्या है, पहली बात हम करते हैं सऊदी अरब की। अब देखो सऊदी अरब में क्या था, 2015 तक, 2015 तक यहाँ पर जो फीमेल्स हैं, जो महिलाएँ हैं, इन्हें राइट टू वोट नहीं था, ठीक है, इन्हें राइट टू वोट नहीं था। एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं जो कि एस्टोनिया का है। एस्टोनिया कंट्री में क्या था कि व्यवस्था ऐसी की गई थी बच्चों कि यहाँ पर जो मेजोरिटी है और मे, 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 जो माइनॉरिटी है, ठीक है, तो मेजोरिटी का जो वोटिंग राइट था, मेजोरिटी के पास वोटिंग राइट जो है वह ज्यादा था और जो माइनॉरिटीज वहाँ पर थे उन्हें काफी संघर्ष करना पड़ा इस चीज के लिए, इनके पास वोटिंग राइट नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर जो रशियन माइनॉरिटीज थे इन्हें राइट टू वोट लेना बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट था। तो दो एग्जाम्पल हो गए। अब तीसरा हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेंगे, एस्टोनिया का हो गया, सऊदीया का होगा, फिजी। फिजी की बात करते हैं, फिजी देश की। देखो एक, एक जगह क्या हुआ, एक वर्ग को ही हटा दिया, दूसरी जगह क्या हुआ, मेजोरिटी माइनॉरिटी का फर्क हो गया। अब तीसरी जगह देखो क्या, तीसरी जगह जो वोट वैल्यू है वो कम कर देंगे। वो कैसे करेंगे कि फिजी में क्या था बच्चों कि यहाँ का जो इलेक्टोरल सिस्टम था, यहाँ का जो इलेक्टोरल सिस्टम था उसमें जो फिजियन लोग थे, जो वहाँ के मूल निवासी थे, इनका वोटिंग जो वैल्यू है ये ज्यादा था, इनका वोट वैल्यू ज्यादा था, है ना। फॉर एग्जांपल मान लो इनका वोट वैल्यू दो है और यहाँ पर जो इंडियंस एंड बाकी लोग थे इनका जो वोट वैल्यू है वह एक था। तो एक एग्जाम्पल आपको मिल गया कि एक व्यक्ति को one person one vote one value. तो यहाँ पर देखो वोटिंग का बात हो गया, यहाँ पर पर्सन का बात हो गया कि पर्सन को नहीं दिया, और यहाँ पर वैल्यू का बात हो गया कि एक जगह वैल्यू ज्यादा है, एक जगह वैल्यू कम है। अब क्या कहोगे, अब क्या आप इस बात को मानोगे कि यहाँ पर इन तीनों देश में democracy का सही फॉर्म जो है वह लागू किया जाता है, सभी लोगों को समान अधिकार है? तो यहाँ पर क्या है कि democracy होने का, डेमोक्रेटिक कंट्री होने की जो एक मेन शर्त है one person one vote one value, वो यहाँ पर इन लोगों ने फॉलो नहीं की, ठीक है। तो यहाँ पर एक बात और सुनो कि जो आपकी democracy है ये जानते हैं किस पर बेस्ड है? आपका जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है, डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है, ठीक है, इसका फंडामेंटल प्रिंसिपल जानते हैं क्या है? बुनियादी मूल्य।
फंडामेंटल जो प्रिंसिपल है, जो बुनियादी मूल्य है, ये बताओ क्या होगा? सोशल इक्वालिटी लिख दो, सोशल इक्वालिटी लिख दो कि political equality? Definitely political equality, ध्यान रखना। तो फंडामेंटल प्रिंसिपल क्या है बच्चों? पॉलिटिकल, राजनीतिक समानता। एक आधारभूत विशेषता है। अगर आपने सभी को राज, और राजनीतिक समानता कैसे मिलेगी? राजनीतिक समानता मिलेगी ईच पर्सन, राजनीतिक समानता कैसे मिलेगी? एक यहाँ पर डेफिनेशन लिख रही हूं, आप सभी को याद करना है, ठीक है। इसका मतलब क्या है? ईच एडल्ट सिटीजन, ईच वयस्क नागरिक must have, must have one vote, one person, one value, ठीक है। तो राजनीतिक समानता का बुनियादी सिद्धांत यही है और यहां से कॉन्सेप्ट आता है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, सार्वभौमिक। और सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का क्या मतलब है? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का क्या मतलब है कि एक निश्चित आयु पा लेने के बाद, जो कि इंडिया में 18 प्लस है, और सभी वर्गों को, चाहे वह किसी भी आधार पर उनके साथ, किसी भी ग्राउंड पर उनके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा और उनको राइट टू वोट है, है ना। यही बात है ना कि दो बातें इसमें निहित है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार में, कि एक तो आपके साथ आप फीमेल है, मेल है, ठीक है, आप पुअर हैं, आप रिच है, आपका सोशल स्टेटस क्या है, बहुत ज्यादा हाई है, बहुत ज्यादा लो है, आप लिटरेट है, आप इलिटरेट है, कोई फर्क नहीं पड़ता, और आपको इन सभी वर्गों को वोटिंग का राइट है, और जो एक निश्चित आयु पा ली है उसको वोटिंग का राइट है। ये आपका यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है और इसी के आधार पर, इसी के बेस पर आपका ये जो democracy का विशेषता है, ठीक है, ये टिका हुआ है। तो राजनीतिक समानता का बुनियादी सिद्धांत। अब बचता है आपका लास्ट, एकदम सबसे बस लास्ट वाला डेफिनेशन, और आप समझ जाओगे इसको। क्लियर हो गया आपको? तो देखो, एक हमारा सबसे फर्स्ट हमने क्या देखा, प्रमुख फैसले निर्वाचित लोगों के द्वारा हो गया, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव प्रतिस्पर्धा हो गया, एक व्यक्ति एक वोट एक मूल्य हो गया। अब विधि का शासन और अधिकारों की रक्षा, rule and, uh, rule of law and respect for rights, इसकी बात करेंगे, ठीक है। चलो थोड़ा सा ये जो मैंने आपको one person one vote one value बताया, ये मैं पढ़ बता देती हूँ एक बार। Political equality, political equality is the basis of democracy. Political, अब ध्यान रखना कि अगर मैं पॉलिटिकल की जगह यहाँ पर सोशल लिख दूं या फिर कुछ और हम लिख दे तो वो गलत हो जाएगा। आधार क्या है? राजनीतिक समानता है, ठीक है। In a few instance where equal right and deny have been observed, जैसे कि women had no right to vote until 2015 in Saudi Arab. Estonia citizen rule made it very much difficult for people from Russian minorities, uh, minorities to gain the right to vote. And Fiji का जो इलेक्टोरल सिस्टम है वह क्या था? One value, more value to Fiji, ध्यान रखना, मोर वैल्यू जो है वह फिजी, अ, अ, जो वहां के मूल निवासी है उनके पास था, एंड इंडियंस एंड बाकी लोगों के पास नहीं था। So there are some example which contradict the basic of democracy where an adult citizen must have one vote with equal value, है ना। तो ये वाला जो बेस है, ये वाला जो आपका डेफिनेशन है, इसको फॉलो नहीं कर रहे हैं ये सारे। एक क्वेश्चन हो जाए, चलो आंसर करो। Consider the following statement with respect to democracy. First है लोकतंत्र सामाजिक समानता के मूल सिद्धांत। आप देखो तीन चार बार बोल दिया, तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि मैम ने ये क्या गलत बोल दिया। Democracy is based on a fundamental principle of social equality and women in Saudi Arabia have been given the right to vote. अब देते रहना आंसर, कमेंट करना, समझ तो आ ही गया होगा, है ना। चलो आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट हम देखते हैं बच्चों rule of law. Rule of law की बात करते हैं कि आखिर चौथी जो विशेषता है वह क्या है। अब हम चलते हैं जिम्बाब्वे के पास, ठीक है। चलिए एक और होमवर्क, चाइना के अलावा जिम्बाब्वे, जिस जिस देशों की बात की उन सभी को, उन सभी का मैप देखोगे। Rule of law, rule of law and respect for rights, कानून का शासन और अधिकारों की रक्षा, ठीक है। अब देखो कैसे कानून का शासन हो, कैसे अधिकारों की रक्षा हो। सबसे फर्स्ट देखो तो यहां पर हम किसका उदाहरण लेंगे बच्चों? जिम्बाब्वे का।
ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो रहा था, जब हम जिम्बाब्वे की बात करेंगे तो देखो शुरुआत में ही यहाँ से, यहाँ पर जो व्यवस्थाएं थी 1980 में ये जो देश है वह मुक्त होता है, स्वतंत्र होता है। किससे? जो वहां पर अल्पसंख्यक जो गोरे थे, है ना, मतलब जो व्हाइट पीपल्स थे उनके द्वारा इन्हें भी एक तरह से कॉलोनी बना रखा था। तो नाइन इन्हें स्वतंत्रता कब मिली? 1980 में। 1980 में ये देश स्वतंत्र होता है। इसके आगे क्या हुआ? इस स्वतंत्रता के बाद अब इन्होंने जब अपना सिस्टम जो है वह बनाना शुरू किया, ठीक है, तो यहाँ पर एक जो दल, एक दल का नाम सुनो, एक दल था जिसने कि यहाँ के स्वतंत्रता संघर्ष जो हो रहा था उसकी अगुवाई की थी, ठीक है, जैसे मान लो हमारे यहाँ कांग्रेस ने की थी, ठीक है, कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उसने शुरुआत की और सारे जो डिसीजंस थे, सारी जो चीजें काफी उसके लिए किया गया। तो यहाँ पर बच्चों 1980 में यहाँ पर ये स्वतंत्रता जो है जिम्बाब्वे को मिली, लेकिन इसके पहले एक पॉलिटिकल जो पार्टी है और इस पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा यहाँ के जो फ्रीडम स्ट्रगल इसमें काफी आगे रहा गया था स्वतंत्रता लेने के लिए अंग्रेजों से। तो यहाँ की एक पॉलिटिकल पार्टी थी जिसका नाम था जानु पीएफ, जे ए एन यू वाला नहीं है, जेड ए एन यू वाला है, ठीक है, ये पॉलिटिकल पार्टी थी। अब देखो बच्चों यहाँ पर भी जो इलेक्शन है ना वो रेगुलरली हो रहे थे, जानु पीएफ पार्टी है ना, यहाँ पर जो इलेक्शन है इस पार्टी के द्वारा, जैसे ये जब स्वतंत्र हुआ तो यहाँ पर जो इलेक्शंस है ये नियमित रूप से हो रहे थे रेगुलरली, ठीक है, रेगुलर यहाँ पर जो इलेक्शन है वह हो रहा था। पर जानते हैं प्रॉब्लम क्या हो गई, अगर इलेक्शन रेगुलर हो रहे तो ये हमेशा यही पार्टी, पार्टी जो है वह जीतती थी, ऑलवेज वॉन बाय जानु पीएफ, यही जीतती थी हमेशा। तब ये तो गलत है ना कि एक ही पार्टी जीत रही है, मतलब इसका मतलब क्या है, कुछ धांधली है। यहाँ की जो सत्ता है, गवर्नमेंट है, always won by ZANU PF, ZANU PF party. अब इस जानु पीएफ पार्टी के एक प्रेसिडेंट थे जिनका नाम था मुगाबे। अब देखो इनके द्वारा किया क्या गया, जो प्रेसिडेंट थे जिनका नाम था मुगाबे, इनके द्वारा बच्चों संविधान में पद, जो बद, बदलाव है वह किए गए। अभी तक ध्यान रखना लोगों ने चुना है, लेकिन आगे जो ये काम कर रहे हैं वो कितने सही है उसे हम देखते हैं। इनके द्वारा क्या किया गया, जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें चेंजेस किए गए, और देखना कितने बढ़िया चेंजेस किए गए।
कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया गया और ये जो चेंज है इसमें इनकी जो अकाउंटेबिलिटी, जो जवाबदेही थी लोगों के प्रति, उसको कम कर दिया और जो इनके पावर्स थे वे बहुत ज्यादा बढ़ा दिए गए। ठीक है, तो जो प्रेसिडेंट थे इन्होंने क्या किया, increase the power and less accountability, and less accountability. ठीक है, जो जवाबदेही, जो जिम्मेदारी है उसे कम कर दिया गया और जो शक्ति है इसको बढ़ा दिया गया। आप खुद सोचिए, UPSC एक ऐसे पूछता है जिसमें ये लिखता है कि बिना अधिकारों के, बिना अधिकारों के जो दायित्व है वो उदासीन हो जाते हैं और बिना उत्तरदायित्व के अधिकार दिए जाए तो वो आतताई या निरंकुश हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक कंडीशन फॉलो किया, इस कंडीशन में ये क्या होंगे कि जवाबदेही नहीं है तो ये निरंकुश हो गए बच्चों, ये क्या होगा, निरंकुश हो गया। अब देखो अगली बात क्या है, ये जवाबदेही को इन्होंने कम किया और इसके आगे जो है इन्होंने कुछ ऐसे डिसीजन लिए कि अब देखो अब कोई क्रिटिसाइज नहीं करेगा, अब मैं राष्ट्रपति बन चुका हूं तो अब क्या करेगा कोई भी जो है कॉन्स्टिट्यूशन में क्या चेंज किया गया राष्ट्रपति बनने के बाद कि अगर आप प्रेसिडेंट को क्रिटिसाइज करोगे तो आपको जेल में डाला जाएगा। क्रिटिसाइज द प्रेसिडेंट, ये एक सीरियस ऑफेंस हो गया। इसके अलावा देखो जो न्यूज़पेपर थे, जो मीडिया था, टीवी चैनल्स थे, न्यूज़पेपर, टीवी चैनल्स, मीडिया, कोई भी इनके खिलाफ नहीं लिख सकता था। ठीक है, क्यों? क्योंकि इन सबको जो है वह कंट्रोल कौन कर रहा था, कंट्रोल ये दल कर रहा था, कंट्रोल गवर्नमेंट कर रही थी। ठीक है, तो यहाँ पर एक ऐसी गवर्नमेंट जिसे आपने खुद चुना वो तानाशाह हो गई, एक ऐसी गवर्नमेंट जिसे आपने खुद चुना वो तानाशाह हो गई। इसका मतलब क्या है कि आपको बार-बार सरकार को निर्देश देने चाहिए और एक सरकार, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में सरकार का कर्तव्य है कि वह बार-बार लोगों से जनादेश लेती रहे, लोग क्या चाहते हैं उसके अनुसार काम करे, ना कि अधिकार मिलते ही तानाशाह हो जाए। यहाँ पर इस कंडीशन को फॉलो किया तो रूल ऑफ law जो है क्या पालन हुआ आगे, क्या इनके जो राइट है उसको रिस्पेक्ट किया गया, नहीं किया गया। तो यहाँ पर इस कंडीशन की वजह से नहीं था लोकतंत्र। अब देखो आगे क्या हुआ बच्चों कि जो पॉपुलर गवर्नमेंट है कैन बी ऑटोक्रेटिक। यहाँ पर जो एक ऐसी गवर्नमेंट जिसने, आ, जिसने कि स्वतंत्रता के लिए बहुत आगे बढ़ चढ़ के काम किया था, वो गवर्नमेंट अब तानाशाह हो गई। अब देखो जो चारू पीएफ था, ठीक है, ये जो पार्टी है ये पहले पॉपुलर थी, अब जो पॉपुलर है, पॉपुलर गवर्नमेंट, ऐसा हो सकता है ना, ऐसा तो है नहीं कि भाई किसी की नीयत ही ना बदले, बदल गई। शक्ति और सत्ता जो है, कुछ चीजें ऐसी मिलती है कि उसके बाद इंसान का दिमाग बदल जाता है, बस वैसे ही बदल गई। तो यहाँ पर जो पॉपुलर है, पॉपुलर वो कैसे हो गया बच्चों, ऑटोक्रेटिक हो गया कि आप किसी का कोई आदेश नहीं मानेंगे और हमारी आलोचना करोगे तो जेल में और भर देंगे, तो ये ऑटोक्रेटिक हो गया। तो इसका मतलब क्या है कि बिफोर इलेक्शन और आफ्टर इलेक्शन, इस सारे जो आपका अभी तक हमने समझा, इस सब का मतलब क्या है कि before election and after election आपको लोगों से जनादेश को लेते रहना है। बिफोर एंड आफ्टर इलेक्शन आपको रूल ऑफ law जो है इसका पालन करना है, ठीक है। क्या करना है, शासकों के लिए बार बार जो जनादेश है वो पाना जरूरी है, लोगों से आप लेते रहोगे। अब दूसरी बात देखो, respect some basics right of the citizen. यहाँ पर दूसरा जो इन्होंने काम किया, अकाउंटेबिलिटी कम करके और न्यूज़पेपर, टीवी, मीडिया इन सबको रोक के, तो यहाँ से दूसरी बात क्या समझ में आई, दूसरी बात जो यहाँ पर समझ में आई, तो पहली बात हो गई, ठीक है। और दूसरी बात जो यहाँ पर समझ में आई कि जो बेसिक राइट्स थे उनका फॉलो, उनको नहीं लिया, उनका आदर नहीं किया गया, ठीक है। जो लोगों के बेसिक राइट्स थे, जैसे कि यहाँ पर कई, जैसे कि लोग सोचने के लिए फ्री हो, free to think, to have opinion, to express, ना अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ना उनके दृष्टिकोण की स्वतंत्रता, ठीक है। प्रोटेस्ट करने की भी कोई स्वतंत्रता नहीं थी, ना ही कोई पॉलिटिकल एक्शन वह ले सकते थे, कोई राजनीतिक गतिविधि वह नहीं कर सकते थे, कोई भी पॉलिटिकल जो एक्शन है सब पर एकदम स्ट्रिक्ट तरीके से जो प्रतिबंध है वह लगे हुए थे, ठीक है। तो ये तो मतलब नहीं कि आपने चुनाव जीता है तो आप कुछ भी करोगे, ये तो आधार नहीं हो सकता ना democracy का कि अगर कोई पार्टी चुनाव जीत गई तो वह कुछ भी करे। तो यहाँ पर चौथी विशेषता क्या समझ में आती है कि जो सरकार है वह रूल ऑफ law को फॉलो करे और रिस्पेक्ट करे लोगों के राइट की, ये चौथी विशेषता है। चौथी विशेषता क्या समझ में आई, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। चौथी विशेषता बच्चों क्या समझ में आई, democratic government rule within limits Within limits set by constitutional law, set by constitutional law and and citizens right and नागरिकों के अधिकार। ठीक है, कि एक ऐसी शासक, एक ऐसा जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो कि कैसे जो उसके संविधान में उसकी सीमाएं बनी है उसका पालन करेगी और लोगों के अधिकारों की रक्षा करेगी। ये चौथी बात हो गई। आगे समझ में, आगे समझ में, और ये यहाँ पे ये कनेक्ट हो गया। ठीक है, तो ये हमने पूरा जिम्बाब्वे का समझा कि जारू पीएफ दल एंड बाकी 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 चीजें। आगे समझ में, चलो अब नहीं आया तो एक बार और पढ़ लेते हैं। रिवीजन किया करो यार, इतने अच्छे से नोट्स बनवा रहे हैं, सब कुछ पढ़ा करो एक बार, ठीक है, अच्छे से पढ़ा करो। जब पढ़ना है, देखो जब पढ़ोगे ना तो अपने आप में मजा आएगा। कभी पढ़ के देखना सात आठ घंटे लगातार, जितने इतने बच्चे, मान लो दस हजार बच्चे क्लास देख रहे हैं, उसमें से केवल दस बच्चे भी सीरियस हो, सीरियसली अगर आप केवल दस स्टूडेंट भी ऐसे हो जो मेरी बात को मान लें, सुने, एक बार एक्सपेरिमेंट करके देख लो, कभी आप दस घंटे पढ़ के देखना। अब ऐसे नहीं कि बस एकदम मर ही जाना है, ऐसे भी नहीं, बीच में उठते रहो, पानी वानी पियो, अपना थोड़ा सा टहलो, बाहर घूमो भी, लेकिन ये है कि एक कंटिन्यूटी जो एक रिदम जो है वह बनाए रखो। अच्छे छोटे छोटे से अपने ब्रेक लो कि दो घंटे के बाद या फिर चालीस मिनट के बाद उठे आप, थोड़ा सा पानी पी लो, चाय पी लो, ठीक है। अब ये नहीं कि हर ब्रेक में चाय पीना है आपको, ऐसे तो दस कॉफी दस चाय पी लोगे, वो भी ठीक नहीं है आपके हेल्थ के लिए। तो यहाँ पर आप कोशिश करो कि आपको मान लो एक दिन में आपने टॉपिक बना रखा है, ठीक है, या फिर आपने वीकली कोई शेड्यूल बना रखा है, आपका क्लास एक तरह से हो गया है ना, इसलिए अब मैं आपको बता रही हूँ क्या किया आपने। अभी क्वेश्चन बाद में दूंगी, कहाँ है पेज खाली, यहाँ है, चलो ठीक है, ठीक है। तो आपने वीकली जो टॉपिक है ना, वीकली अपना शेड्यूल बनाओ। आपने टेन टॉपिक्स लिए, पर ये टॉपिक्स कैसे होने चाहिए आपने देख लिया कि भाई ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, मैं इन टॉपिक को पढ़ूंगा, आज मिडाइवल के दो चैप्टर लूंगा, आज पॉलिटी के दो चैप्टर करूंगा, है ना, आज नहीं वीक के हिसाब से कर लो। आपका जो ऑप्शनल कर रहे हो, ऑप्शनल का ये वाला यूनिट कवर करूंगा। तो ये रिदम मत ब्रेक करो, या फिर आप एक डे में जो है, एक डे में कई सब्जेक्ट पढ़ सकते हो, एक डे में कई सब्जेक्ट पढ़ सकते हो। जैसे स्कूल में पढ़ते थे ना, उसमें मन लगा रहता है कि ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी या फिर करंट अफेयर। करंट अफेयर को तो डेली समय दिया करो, एक एक घंटा, दो दो घंटा, तो इससे ये पता चलता रहता है कि भाई क्या चल रहा है और उसका बेसिक तैयार कर लो, ठीक है। तो कोशिश करो कि टेन प्लस आर अभी से पढ़, अगर आपके पास समय है, कोई और प्रॉब्लम नहीं है, आप यकीन मानिए आप खुशनसीब है कि आपको पढ़ने का मौका मिल रहा है, तो फिर यहाँ पे फिर बदमाशी मत करो, यहाँ पर बिल्कुल भी आलस ना दिखाए, हार्ड वर्किंग बनो बच्चों, ठीक है। टॉपिक्स कवर करो, सोचो कि मुझे एक हफ्ते में अगर मैं इतना कर पा रहा हूँ, कर पा रही हूँ, छह महीने में मैं कहाँ हूँ पहुंचूंगा, और अगर नहीं कर रहा हूँ तो छह महीने बाद भी वही कंडीशन है। उम्र बढ़ना that means इसका मतलब ये नहीं है कि उम्र बढ़ रही है या फिर आपका समय निकल रहा है तो आप होशियार बनते जा रहे हो। होशियार वही बनेगा जो उस प्रक्रिया में होगा, होशियार वही बनेगा जो कि उस प्रोसेस में खुद को तपाएगा, है ना। तो कोशिश करो, मेहनत करो थोड़ा सा। चलो आगे चलते हैं। तो हमारी चौथी विशेषता भी हो गई। अब चौथी विशेषता में से कुछ क्वेश्चन मेरे को जल्दी से आंसर कर दो। Democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people with reference to democracy. First है, चारों विशेषताएं, चारों विशेषताएं लिखी है ये जो अब तक पढ़ाई है। सभी प्रमुख निर्णय निर्वाचित शासकों के द्वारा लिए जाए। All major decision are taken by the elected ruler rulers. शासक को बदलने का विकल्प और अवसर सभी लोगों के लिए समान आधार पर उपलब्ध हो। To choice and opportunity to, uh, to change the rulers is available to all the people on the equal basis. Our democratic government rule with a limit set by constitutional law and citizen right. संवैधानिक कानून और नागरिकों के अधिकार के द्वारा निर्धारित सीमाओं के भीतर ही आपको शासन करना है। Each vote in a democracy must have one value. लोकतंत्र के प्रत्येक वोट का जो मूल्य है वह एक होगा। क्या लग रहा है आपको? सारी बातें सही तो लिखी है, कहाँ गलत है? जिन बच्चों ने ऊपर नीचे का आंसर सेलेक्ट किया हो उनके लिए बोल रही हूँ। अच्छा, अब एक बात और बचती है, पक्ष और विपक्ष में क्या तर्क है, समझ लेते हैं केवल एक ही स्लाइड से कि अगर हम ये कहें कि हम वाई why democracy, क्यों democracy, क्यों हमने democracy को ही क्यों अपनाया, हमने ऑटोक्रेसी या फिर मोनार्की इन सबको क्यों नहीं अपना लिया? why democracy का आंसर ढूंढते हैं, ठीक है। रामबाण इलाज था कि बस अब लोकतंत्र आ गया है, जादू की छड़ी है एंड uh, सब सारी प्रॉब्लम्स जो है वह सॉल्व हो जाएंगी इस देश की। ऐसा नहीं है। हमने लोकतंत्र अगर अपनाया बच्चों तो इसके पीछे कुछ तर्क थे, ठीक है। तो यहां पर हमने दो बातों को समझना है। एक तो कि आखिर इसके पक्ष में क्या तर्क थे, ठीक है, आखिर इसके पक्ष में क्या तर्क थे, इसके फेवर में, या फिर हम इसके यहाँ पर मेरिट्स कह दें, क्या विशेषता ऐसी है कि जो फेवर में थी हमने अपनाया इसे। सेकंड हम इस पे कहें कि आखिर इसके विपक्ष में क्या तर्क है, ठीक है। ये तो पक्ष हो गया बच्चों, डीमेरिट्स इसके क्या है। अगर पक्ष की बात करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है बिना विपक्ष के कैसे चलेगा।
ठीक है, डीमेरिट्स क्या है, विपक्ष क्या है, इसकी कमियां क्या है, दोनों चीजों का अगर हम मूल्यांकन कर ले, आप क्यों पढ़ रहे हो, अगर नहीं पढ़ोगे तो क्या करोगे। हमेशा किसी भी चीज के पक्ष विपक्ष सोचा करो। जब आपको कभी निर्णय लेना हो और आप ये सोचो कि आप क्या करें, जैसे कुछ बच्चे कहते हैं कि अरे, या फिर रिश्तेदार आपके कहेंगे कि चार साल से तैयारी कर रहा है उसका नहीं हुआ, क्या फर्क पड़ता है। आप, आप ये सोचो कि अगर आप तैयारी नहीं कर रहे होते तब क्या कर रहे होते उस वक्त, तो अच्छा है कि तैयारी करो। किसी की बातों से कोई फर्क, अगर आप तैयारी छोड़ दोगे, नहीं करोगे, तब भी लोग वही बात कहेंगे कि अरे कोई बात नहीं, चार साल तैयारी किया कुछ नहीं हुआ, आज यहाँ पर आके ये कर रहे हैं, शादी करके सेटल हो गए, तब आप क्या कर रहे हैं। तो इसलिए आप अपनी जर्नी को बनाए रखें, ठीक है, बनाए रखें। कभी ये सोच के नहीं उदास होना है कि भाई समय हो गया, हो गया समय, कोई बात नहीं, हमें शुरुआत में वो गाइडेंस नहीं मिली, अब कल को याद करके तो हम आज अपना वेस्ट नहीं कर सकते ना। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका जो आज है, जो आपका प्रेजेंट है बच्चों, उसमें रहो, कुछ अच्छा करने की कोशिश करो। सो आप देखो, हम फेवर की बात करेंगे, फेवर पक्ष वाली चीजें पहले हम देखते हैं कि आखिर हमने democracy को क्यों चुना। तो सबसे पहले देखो, एक बात सुनो, एक बात सुनो, और वो क्या है कि चाइना में 1958 और 61, 58 से लेके 61 में चाइना में अकाल आया। और ऐसा नहीं था कि भारत उस वक्त बहुत समृद्ध था, सेम सेम कंडीशन थी, पॉपुलेशन ज्यादा थी। भारत में भी प्रॉब्लम थी, भारत में भी अकाल जैसी व्यवस्था थी, पर चाइना में बहुत सारे लोग मारे गए, भारत में उतने लोग नहीं मारे गए। तब एक बात समझ में आई कि लोकतंत्र का एक ऐसा मॉडल भारत ने अपनाया था, लोकतांत्रिक व्यवस्था, जिसमें कि सरकार अकाउंटेबल थी, जवाबदेह थी, उसने खाद्यान्न के लिए कुछ भंडार बनाए थे, लोगों के लिए ऐसी योजनाएं चलाई थी, और उन्हीं योजनाओं की बदौलत हमारे यहाँ उतनी डेथ नहीं हुई जितनी चाइना में हुई। तो इसलिए एक पक्ष क्या आ गया बच्चों, एक पक्ष आ गया सबसे first, more accountable form of the government. आ रहा है समझ में? प्लीज कमेंट करके बताया करो कि मैम बहुत ज्यादा अच्छे से समझ में आ रहा है, इससे अच्छा तरीका नहीं हो सकता, ठीक है। चलो खैर, मोर अकाउंटेबल फॉर्म है ना बच्चों, क्या है ये कि इसमें क्वालिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग की जब हम बात करते हैं, चलो खैर ये दूसरा है, मोर अकाउंटेबल फॉर्म, जवाबदेही जो तरीका है ज्यादा अच्छा है ये, ये जवाबदेही मॉडल है। लोगों के लिए सरकार जो है वह जवाबदेह है, ऐसी स्कीम लागू करती है कि लोग जो है वह कम परेशान हो, उनका वेलफेयर हो सके। सो इसलिए more accountable form of the government है democracy, इसलिए हमने इसको अपनाया, ठीक है। इसलिए क्या किया बच्चों, हमने इसको अपनाया। जब चाइना में और भारत की जो स्थिति है उसमें तुलना की गई तो बहुत सारे अर्थशास्त्रियों ने कहा कि मेन जो फर्क है ना इसमें, फॉर एग्जाम्पल आप एग्जाम्पल चाइना का याद रखना, ठीक है, चाइना एंड इंडिया, अकाल वाला फॉर्मेट, अकाल वाली बात याद रखना। और ये एग्जाम्पल आप लिख भी सकते हो कहीं, तो इसमें यह पता चला कि इंडिया के द्वारा ऐसी पॉलिसी बनाई गई थी, ऐसी नीतियां बनाई गई थी जो कि लोगों के लिए सही थी, पब्लिक वेलफेयर के लिए थी, और इन्होंने एक बफर स्टॉक जो है वह बनाए रखा था, लोगों की मृत्यु नहीं हुई, राशन जो है वह बांटा गया, सरकार की तरफ से बांटा गया। तो अर्थशास्त्रियों के द्वारा ये कहा गया कि लोकतंत्र जो है वह अच्छा, अच्छी पद्धति है। तो अगर हम ये कहते हैं कि सर्वश्रेष्ठ शासन पद्धति है तो उनकी विशेषताओं में से एक विशेषता ये भी है कि सर्वश्रेष्ठ जो है वह क्यों है, क्योंकि ये वो मोर अकाउंटेबल फॉर्म है बाकी फॉर्म की अपेक्षा। ठीक है, एक बात हो गई। अब देखो बच्चों, दूसरी बात हो गई, हिंदी में लिख लो, लोकतांत्रिक शासन पद्धति दूसरों से बेहतर है क्योंकि यह शासन का अधिक जवाबदेही वाला स्वरूप है। अब हम बात करते हैं सेकंड की। देखो, गैर लोकतांत्रिक जो सरकारें हैं, जिसमें जो नॉन डेमोक्रेटिक हम कंट्री की बात करेंगे, वो जो फैसले लेंगी और एक डेमोक्रेटिक कंट्री में जो फैसला होगा, दोनों में बहुत फार डिफरेंस होगा। उसके पीछे कारण है कि हमारे यहाँ लोगों की सुनी जा रही है और अगर कृषि कानून पसंद नहीं है तो हम कृषि कानूनों को वापस ले रहे हैं। आ गई बात समझ में। लेकिन बाकी, बाकी जगह ऐसा नहीं हो रहा। चाइना ने कहा कि भाई वन चाइल्ड पॉलिसी होगी, दूसरा बच्चा पैदा नहीं कर सकते। अब आज वहां के सारे लोग हो गए बूढ़े, तो अब कहा जाएगा ठीक है वन चाइल्ड जो पॉलिसी उसको स्ट्रिक्टली नहीं, अब टू चाइल्ड पॉलिसी कर देते हैं। तो यहाँ पर इस तरह के तरीके जो है वे कितने ज्यादा सस्टेनेबल हो गए आगे जाके डेवलपमेंट पे। तो यहाँ पर बच्चों दूसरी बात क्या हो गई कि लोकतंत्र का आधार क्या होता है, व्यापक चर्चा, व्यापक बहस। लोकतंत्र में जब कोई एक नीति बनती है तो बहुत सारी उस पर जो बहस है वह होती है, चर्चा होती है, टीवी प्रोग्राम होते हैं। आप देखेंगे कि मान लो गवर्नमेंट के द्वारा कोई नीति लाई जा रही है, कोई पॉलिसी मेकिंग हो रहा है, बजट आ रहा है, तो बजट के लिए पहले से ही लोगों से सजेशन मांगे जाने लगते हैं, विभागों से सजेशन मांगे, मांगे जाने लगते हैं। और वो एक सजेशन जो है पंचायत, एक छोटे से गांव के जो पंचायत थी वहां से भी सजेशन आया हुआ है कि हमें फंड की जरूरत है, तो वहां पर प्रोविजन आगे किया जाएगा। तो यहाँ पर डिस्कशन एंड जो चर्चाएं हैं, जो बहस है, डिबेट है, उस पर आधारित होते हैं यहाँ के डिसीजन। तो अगली विशेषता क्या आई, पहली तो हो गई अकाउंटेबल था, दूसरी विशेषता आई क्वालिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग। जो निर्णय लेने की जो प्रक्रिया है उसमें सुधार होता है, ठीक है, उसमें वो, उसकी क्वालिटी रहती है, ये इससे पता चल गया, ये दूसरा तरीका है। तो बेहतर निर्णय लेने की संभावनाओं को ये बढ़ाता है, गलतियों की जो गुंजाइश है वह कम हो जाती है, ठीक है, भले ही थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि हम बाकी लोगों से भी पूछ रहे हैं, but in the last quality बाकी फॉर्म से बहुत अच्छी रहती है। अब तीसरे पे आ जाओ बच्चों, तीसरा क्या कहता है, ऐसा तो है नहीं कि लोकतंत्र में एक से ज्यादा ऐसे समूह नहीं होते होंगे, एक से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी ग्रुप नहीं होते होंगे जो कि शासन करना चाहते हैं, गवर्न करना चाहते हैं। समाज में लोग हैं, लोगों के हित है, लोगों के विचार है, उनमें डेफिनेटली अंतर होगा। याद करो डाइवर्सिटी, डिस्क्रिमिनेशन, है ना। जो बच्चा ऐसा है कि पहली बार इस वीडियो को देख रहा है, आगे से सारी वीडियो भी बच्चों आपको देखनी है, ठीक है, तभी जाके आपको चीजें समझ में आएंगी। हर एक क्लास में मैंने पीवाईक्यू पर आधारित जो क्लासेस, जो क्वेश्चन है वह भी रखे हैं, करंट अफेयर से भी रिलेट कर रही हूँ, मेंस के क्वेश्चन भी करा रही हूँ, ठीक है। तो कंटिन्यू जितना रहोगे उतना आपका जो बेस है वह स्ट्रांग होगा। सो, मैं आपसे कह रही हूं बच्चों कि अगर समाज है, समाज के अलग-अलग हित है, विचार है, सामाजिक विविधता वाला देश है, अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग लोग हैं, समूह है, भाषाएं हैं, उनके धार्मिक विचार है, धार्मिक आस्थाएं हैं, तो ऐसे में उनके बीच में प्रॉब्लम्स नहीं होगी? होगी, जरूर होगी, है ना, प्रॉब्लम्स जरूर होगी। और अगर प्रॉब्लम्स होगी, इतनी सारी भाषाएं हैं, इतनी सारी जातियां हैं, जुदा जुदा अलग अलग कास्ट, इतनी डिफरेंट कास्ट, इतनी डिफरेंट कम्युनिटीज, और ऐसे में आप एक डिसीजन लो और सब पर अप्लाई कर दो, फिर देखना क्या होता है। तो लोकतांत्रिक देश में ध्यान रखना कि democracy जो है वह एक ऐसा तरीका है जिससे हम सुलझा सकते हैं किसी भी विवाद को, क्योंकि आपस में हम विचार, जैसे आप किसी से लड़ो, सीधा लड़ने चले जाओ और वही उससे अगर बातचीत कर लो तो मामला हल हो जाता है, नहीं हो जाता है। दो बातों पर आप मान जाओ, दो बातों पर सामने वाला मान जाए, तो इससे क्या होगा, इससे आपके जो डिसीजन है वह शांति से लिए जा सकते, बजाय इसके कि सीधा तलवार निकाल ले, है ना। कुछ लोगों की आदत होती है कि भाई सीधा तलवार निकाल के डिसीजन लेंगे। तो यहाँ पर क्या है बच्चों की बातों से भी जो मुद्दे हैं वह सुलझ जाते हैं, चर्चाओं से, डिबेट से मुद्दे सुलझ जाते हैं। सो अगली जो विशेषता है वो हमारे सामने क्या आती है, provide a method to deal, provide a method to deal, to deal without differences and conflict, with, with differences and conflict. ठीक है, विवादों में और जो अंतर है इसको सुलझाने की एक बेहतर व्यवस्था है आपका democracy. ठीक है, आए समझ में? तो यहाँ पर क्या है कि जैसे मान लो एक कमजोर समूह है, एक ताकतवर समूह है, सरकार ने कहा कि राइट टू इक्वालिटी है, तुम इस पर वर्चस्व नहीं दिखाओगे, जो मेजोरिटी है इसकी टिरेनी स्थापित नहीं हो पाएगी, हो गया। तो लोकतंत्र एक ऐसा फॉर्म है जिसमें विवाद की स्थिति, विवादों को सुलझाने का बेहतर तरीका है, बजाय इसका कि राजा आके चार सैनिक आए आपको सीधा उठाकर अंदर ले जाए। इससे अच्छा क्या है, गवर्नमेंट ऐसी पॉलिसीज बनाए, कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू इक्वालिटी को प्रमोट करे। ठीक है, सो ये हो गई तीन विशेषता। एक और विशेषता देख ले, एक और चौथी विशेषता है बच्चों कि अगर हम ये कहें लोकतंत्र, लोकतंत्र मतलब लोग, लोग सिटीजन्स, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर लोकतंत्र में लोगों की सुनी जाती है, उनसे डिसीजन लिए जाते हैं, उनके अधिकारों की रक्षा होती है, दैट मीन्स चौथी विशेषता क्या है बच्चों कि डिग्निटी ऑफ सिटीजन्स जो है वह इसमें बना रहता है। ऐसा फॉर्म है जिसमें लोगों की गरिमा बनी रहती है, डिग्निटी ऑफ सिटीजन्स, लोगों की गरिमा बनी रहती है। एंड लास्ट डिसीजन देखो कि मान लो हो सकता है कभी कोई गलती हो भी जाए, तो ये लोकतंत्र ऐसा है कि कोई एक ऐसी पॉलिसी बन गई जो कि अच्छी रही है, तो लोगों के द्वारा कह के संगठन आगे ऐसे आएंगे, सोशल एक्टिविस्ट आगे आएंगे, प्रेशर ग्रुप्स आएंगे, सरकार को वो जो नीति है वह बदलनी पड़ेगी। और अगर तो ये फॉर्म कैसा है कि अपनी ही गलतियों को सुधारने का मौका देता है, अपनी ही गलतियों को सुधारने का मौका देता है, इट अलाउ करेक्ट और ओन मिस्टेक्स। ठीक है, तो यहाँ पर मिस्टेक्स को करेक्ट करने का, ठीक है, जो मिस्टेक्स है इनको करेक्ट करने का अवसर देता है। अब हम आते हैं दूसरे पक्ष की तरफ जो कि है डीमेरिट्स। अब हम आएंगे बच्चों दूसरे पक्ष की तरफ। ठीक है, एक पक्ष आपने समझ लिया why democracy, तो ये चार कारण है, पांच कारण है, आप इसमें और भी जोड़ सकते हो। तो यहाँ पर ये सारे क्या कहते हैं कि लोकतंत्र में नागरिकों का चूंकि सम्मान होगा और लोकतंत्र की व्यवस्था दूसरों से बेहतर है क्योंकि हमें अपनी गलती को ठीक करने का एक अवसर मिलता है। ठीक है, एक वर्ड लिखा है मिस्टेक, आप लिख लो, it allow to correct our own mistakes. सबसे फर्स्ट देखो, चुनाव होते हैं, आपको लगता है कि एक आया दूसरा गया, तो जो योजनाएं चल रही थी वो बीच में रुक गई। ठीक है, जो योजनाएं चल रही थी वो बीच में रुक गई। तो एक बात आपको समझ में आई कि इसका जो डीमेरिट है, अब हम कमियों की बात करेंगे, इनस्टेबिलिटी, अस्थिरता। ठीक है, अस्थिरता इसलिए क्योंकि लीडर्स जो है वह चेंज होते रहे, लीडर्स जो है बच्चों वह क्या है, वह चेंज होते रहेंगे, तो इस वजह से एक अस्थिरता जो है वह बनी रहेगी। और अगर इस तरह से स्थिरता नहीं रहेगी तो प्रोग्रेसिव भी नहीं होगा, हम बहुत ज्यादा डेवलपमेंट भी नहीं कर पाएंगे। ठीक है, दूसरी बात क्या है कि अगर हम ये कहें कि यहाँ पर इतनी ज्यादा प्रतिस्पर्धा है, पॉलिटिकल कंपटीशन है, आपको पता होगा ये शब्द तो समझाने वाली बात ही नहीं है। अगर पॉलिटिकल कंपटीशन है, ठीक है, no scope, no scope for morality. बच्चों इतना ज्यादा आप देखेंगे कि राजनीति मतलब कहते हैं कि कोई आपके साथ कोई गंदे तरीके की ट्रिक्स अपना रहा हो, आप कहेंगे कि राजनीति मत करो। इसका मतलब क्या है कि आपने मान लिया है कि जो पॉलिटिकल है, पॉलिटिक्स करना वो गलत तरीकों से ही हो सकता है, इसमें मॉरलिटी नहीं है। सो यहाँ पर क्या है, no scope No scope for morality. तीसरा आप इसमें कहोगे कि इतना ज्यादा डिले होता है, जल्दी निर्णय नहीं लिए जा रहे हैं, लेकिन इसका ही अगर आपको पॉजिटिव पक्ष सोचता हो तो कि अच्छा है कि सर लोकतंत्र में निर्णयों को जल्दी ले पाना संभव नहीं होता है, लेकिन अगर निर्णय देर से लिए जा रहे हैं, आप भी अगर कोई निर्णय चार बार सोच के लोगे, पूरी संभावना है आप गलत निर्णय लेने से बच जाएंगे। तो यहाँ पर क्या है, लोकतंत्र परिवार में भी होना चाहिए, लोकतंत्र समाज में भी होना चाहिए, और देश की जो सरकार है उसमें तो होना ही चाहिए, इवन पूरे विश्व के बीच में एक लोकतंत्र, एक सहमति होनी चाहिए। तो यहाँ पर क्या है बच्चों कि जब हम डिले की बात करेंगे कि आखिर इसमें देरी हो सकती है, है ना, क्योंकि बहुत सारे लोगों से पूछना है, विचार विमर्श होगा, डिसीजन होगा, डिबेट होगी, तो डेफिनेटली लेट हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखो, बैड डिसीजंस। बैड डिसीजंस क्यों, गलत निर्णय क्यों लिए जा रहे हैं? बिकॉज ऑफ जो लीडर है वो नहीं पता, उसे नहीं पता, वो हमें पानी दे रहा है पीने के लिए, जबकि हमें किताब की जरूरत है, हमें शिक्षा की जरूरत है, उसे नहीं पता हमें क्या चाहिए वो। अब देखो लक्षद्वीप का एक, अब बच्चों लक्षद्वीप या अंडमान निकोबार के लिए आप देखना कि वहां की, अ, जो लोकल गवर्नमेंट है उसमें एक, जबकि वहां की पॉपुलेशन बहुत कम है, और वहां पर एक जो, अ, रूल्स लाया गया कि जिनके दो से ज्यादा बच्चे हैं वहां पर ट्राइबल ग्रुप्स डेफिनेटली होंगे, जिनके दो से ज्यादा बच्चे हैं वो लोकल गवर्नमेंट में नहीं आएंगे। आप खुद सोचो, ये जो डिसीजन है, ये जो पॉलिसी आपने किस जगह के लिए बना दी? आपने अंडमान निकोबार लक्षद्वीप के लिए बना दी, लक्षद्वीप के लिए बना दी, जहां पर आप देख रहे हो कि भाई कितने कम लोग रह रहे हैं, आपने वहां क्यों लागू कर दी? इसकी आलोचना होती है। तो यहाँ पर बैड डिसीजन जो है वह समटाइम्स हो जाते हैं because of elected leaders do not know the best interest of people. Bad decision, bad decision क्यों? बिकॉज, जैसे आप मैसेज में बिकॉज लिख देते हैं ना, वैसे ही लिख देती हूँ, ठीक है। Elected leaders do not know the best interest of people. अब एक बात और सुनो, डिले के साथ हम यहाँ पे करप्शन लिख दे तो आपको कोई परेशानी कि नहीं मैम करप्शन तो बिल्कुल नहीं होता, गांधी जी के जो सिद्धांत है उसी पर हमारी राजनीति चल रही है। गांधी जी ने क्या कहा था कि बिना धर्म के जो राजनीति है वह क्या है, बिना धर्म की जो राजनीति है अपराध है, महापाप है। तो गांधी जी के जो सात महापाप थे उसमें से ये भी एक था। तो delay and corruption, not a correction, है ना, करेक्शन में करप्शन कर लो बच्चों।
करप्शन, भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार एंड विलंब, विलंब, देरी, डिसीजन में देरी है ना, डिले। अच्छा ये बताओ, अगर आप ये कह रहे हो लोकतंत्र में कि लोगों का जो निर्णय है वह लिया जाएगा, कितने ही लोग ऐसे सक्षम है जो अपने लिए शिक्षा की नीतियां बना लेंगे, कितने ही लोग ऐसे सक्षम है जो अपने लिए लेजिस्लेटिव के या एक, एक जो आप कहेंगे कि कैसे पूरा देश का सिस्टम चल रहा है, किसी जगह का सिस्टम चल रहा है, उसकी नीतियां बना लेंगे। आप पंचायत एक गांव के लिए दस लोगों के लिए नियम बना लोगे, लेकिन शायद इतने एजुकेटेड लोग नहीं है कि वो अपने लिए सारी पॉलिसीज बना सके। हमने लोगों को चुन लिया इसलिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है बच्चों कि लोगों को चूंकि मतलब ही नहीं है क्या डिसीजन लिए जा रहे हैं, लोगों को मतलब ही नहीं है सरकार क्या नीतियां बना रही है, उसका क्या इंप्लीमेंट होगा क्या नहीं होगा। जब घर आएंगे जो गवर्नमेंट के जो ऑफिसर्स हैं, जब घर आएंगे कि आपकी ये इंफॉर्मेशन चाहिए, हो सकता है आप उन्हें वो भी ना दो, तो आप कहाँ हो उस डिसीजन में। तो यहाँ पर क्या है बच्चों, पांचवी जो, जो चीज है वह समझ में आती है कि चूंकि अगर हम साधारण लोगों की बात करें तो जो ऑर्डिनरी जो पीपल होते हैं, जो सामान्य लोग हैं, don't know, ordinary people don't know what is good for them, उन्हें नहीं पता उनके लिए क्या अच्छा, अच्छा है, है ना, what is. अब देखो सिक्स सेवन एट का जो कॉन्सेप्ट था वो छोटा था, अब बड़ी क्लासेस होगी, बट हम, बट हम विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है, बट हम थोड़ा विस्तार से पढ़ेंगे बच्चों ताकि आपको चीजें समझ में आए। तो साधारण लोगों की समझ से बाहर होता है, they should not decide anything, और ये जो पीपल है वो डिसाइड नहीं कर सकता, चाहे तुम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस ले आओ, बाईस में उसका अमेंड कर दो, उन्हें कोई फर्क नहीं है, और ना वो इसमें आपको कोई। अब आप ये सोचो कि जो दसवीं फेल हो, आप उससे पूछो कि क्या मुझे UPSC की तैयारी करनी चाहिए और क्या मैं, मैं कौन सा ऑप्शनल सब्जेक्ट ले लूं। आप ये सोचो, आप किसी ऐसे अपने रिश्तेदारों से पूछना, आपके जो मामा जी, जो फूफा जी हो, जो पढ़े लिखे ना हो, जिनको समझ ना हो, आप उनसे पूछोगे। ठीक वैसे ही बात है कि यहाँ पर ये जो ऑर्डिनरी पीपल है, जो साधारण लोग, एकदम साधारण लोग हैं, जिन्हें बहुत सी चीजें नहीं समझ, उन्हें नहीं पता उनके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, वो नहीं समझ पा रहे। हो सकता है वो प्रोटेस्ट कर रहे हो किसी एक मुद्दे को लेकर, लेकिन वो ये नहीं जान पा रहे कि उसका जो दीर्घकालिक जो प्रभाव है, जो लॉन्ग टर्म का इफेक्ट है, उस पर नेगेटिव आएगा। बस वो अभी शॉर्ट टर्म का देख रहा है, उसका वो विजन, वो इंसाइट उसका नहीं है, तब क्या होगा? तो ऐसे में ये डीमेरिट्स है। बट फाइनली हम एक निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। ये तो हमने मेरिट एंड डीमेरिट की बात कर ली, लेकिन हम फाइनली एक निष्कर्ष पे पहुंच जाएं कि अगर हम इन पैमानों की बात करें, वर्तमान शासन व्यवस्था को देखें, ठीक है, सारी चीजों को, तब आपको ये समझ में आएगा बच्चों कि लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है वह दूसरों से बेहतर है। ठीक है, लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है वह कैसी है, दूसरों से बेहतर है। हम ये तो नहीं कह सकते कि ये जादू की छड़ी है, लेकिन फिर भी ऐसी आ, अगर हम बाकी देशों की बात करें जहां पर जो डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, और अगर हम उस देश की बात करें जो कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, फार डिफरेंस मिलेगा और अच्छी नीतियां जो है वह इसमें है। तो जादू की छड़ी तो नहीं है, लेकिन फिर भी क्या है कि इसकी व्यवस्थाएं ठीक ठाक है। सो आपको फेवर का ज्यादा याद रखना है। ठीक है, डीमेरिट्स के अगर आपको पॉइंट्स आते हैं इसको थर्टी परसेंट लिखना है, सेवेंटी परसेंट क्वालिटी एंड आपको इस पर जाना है। तो why democracy कंप्लीट हुआ, जल्दी से आंसर करो इस क्वेश्चन का। Which of the following sentence are incorrect? Incorrect find करना है। Due to the involvement of a large number of people, the quality of decision in a democracy improve. बड़ी लो-, बड़ी संख्या में लोगों की भागीदारी लोकतंत्र के निर्णयों की गुणवत्ता में सुधार होती है। एक डिसीजन आप खुद ले लो, अगर जल्दी डिसीजन लेना है तो खुद ले लो, लेकिन अगर आप उतना नहीं सोच पा रहे हैं, सही डिसीजन चाहिए तो चार लोगों की सलाह लेने में बुराई नहीं है, और ऐसे लोग जो जान रहे हो उस चीज को। कई लोगों की भागीदारी के कारण एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में किसी भी गलती की गारंटी नहीं होती। आपने जिन चार लोगों से पूछा था, आपने जिन चार लोगों से पूछा था उन्हें, उन्हें जानकारी नहीं थी और आपने उनसे गलत चीज पूछी। उन्होंने जो आपको निर्णय दिया वो कैसा था कि चूंकि ज्यादा लोगों ने निर्णय दिया तो उसमें गलती की गुंजाइश ही नहीं रही। ये हो सकता है कि गलती कम हो किसी मुद्दे पर अगर सब जानकार हैं, but a democratic setup guarantee no mistakes due to the involvement of many people. अरे भाई ऐसा नहीं है, है ना, गलती की गुंजाइश हो सकती है। फर्स्ट सही है, आपसे इनकरेक्ट पूछा है, answer is option number B, गलती की गुंजाइश हो सकती है। ठीक है, समझ गए। चलो एक क्वेश्चन और, why democracy is considered the best form of the government? It provide a method to deal with the difference and conflict. विवादों और अंतरों से जो डिफरेंसेस है, विविधता से निपटने का तरीका है। Democratic government is for accountable, more accountable, ज्यादा अधिक जवाबदेही रूप है और जनता के द्वारा चुनी गई, इसलिए गलतियों की कोई गुंजाइश नहीं। ठीक वही बात देख लो, फिर से दोहरा दी गई, as it elected by the people there is no scope for the, अरे भाई कम होगा, गलती की गुंजाइश कम होगी, लेकिन आपका एकदम नो गुंजाइश, वो तो वर्ड ही गलत हो गया है ना। तो नो गुंजाइश नहीं भाई, गुंजाइश हो सकती है। तो थर्ड इसमें फिर गलत हो गया, करेक्ट आपसे पूछा है ऑप्शन नंबर वन, वन एंड टू। ठीक है, ये दोनों चीजें बिल्कुल सही है। समझ गए? नहीं समझे? चलो एक क्वेश्चन का आंसर और दो क्लास खत्म करते हैं। The most common form of that democracy take in our time is that of representative democracy. With reference to the above sentence consider the following statement. आप प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहते हैं, प्रतिनिधि लोकतंत्र में अल्पसंख्यक को सभी लोगों की ओर से निर्णय लेने की अनुमति होती है। क्या लिखा है ये? भारत प्रतिनिधि लोकतंत्र का उदाहरण है।
India example of represent, ये तो आप शुरू से समझते आओ, सिक्स से आई थिंक क्लियर है। सेकंड पे आओ, सेकंड क्या कह रहा है? सेकंड कह रहा है आपके यहाँ क्या जो अल्पसंख्यक है क्या वो निर्णय ले रहे हैं आपके लिए? अल्प ये बताओ कि अगर मान लो किसी एक देश में हंड्रेड में से एट्टी लोग ऐसे हैं और ट्वेंटी लोग माइनॉरिटीज हो गए, तो अगर मान लो यहाँ इन सबको बराबर वोट का अधिकार है, तो इसमें से मान लो अट्ठारह लोगों ने वोट किया, इसमें से मान लो सेवेंटी लोगों ने वोट किया, चलेगी किसकी? तो आप ये कैसे कह सकते हो कि भाई माइनॉरिटीज जो है वो डिसीजन लेगी behalf of all the people? Second wrong हो गया। फर्स्ट सही है, हमारे यहाँ इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। क्या चुनना था इसमें, करेक्ट बताना था। सो करेक्ट होगा बच्चों सेकंड को जो है वह हटा दो, सेकंड यहाँ भी है। आंसर क्या आ गया आपका, वन टू, नहीं नहीं सेकंड या one and third. Clear, I hope clear होगा। अब देखो लास्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन चलो आपके लिए छोड़ देती हूँ, वही है जो मैं आप तक कमेंट कीजिएगा बच्चों। अब देखो मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था कि लोकतंत्र, और शुरू क्लास के शुरू में ये बताया इसको कैसे लिखना है। अगर किसी बच्चे ने उस इंफॉर्मेशन को स्किप कर दिया हो तो यहाँ देख लो। लोकतंत्र एक आधुनिक उदारवादी विचारधारा है और जिसके मूल आदर्शों के रूप में व्यक्ति की गरिमा, सम्मान। अब देखो आज भी हमने बात की ना कि डिग्निटी ऑफ पीपल कैसे जो है वह डेमोक्रेटिक कंट्री में ज्यादा है, ठीक है, democracy में ज्यादा है, जनता की सहमति पर शामिल होता है, कंसेंट ऑफ पीपल पार्लियामेंट का, पार्लियामेंट का आधार ही है लोगों की सहमति, क्योंकि पार्लियामेंट में लोग ही वही है जिसे हमने चुना है, हमें उन पर भरोसा, हमारी आस्था है उस पर। Democracy is a modern liberal ideology whose basic ideal include respect of the dignity of the individual, freedom, equality, justice, gov-, go-, governance based on the consent of a general public. Discuss. Democracy का इंडेक्स आपके लिए होमवर्क है बच्चों, बीच क्लास में कभी और बताऊंगी, ठीक है, होमवर्क है आपके लिए, याद रखना। आपसे सभी क्लासेस का ड्यूरेशन ज्यादा होगा, हो सकता है टू आवर के आसपास हो, बिकॉज ऑफ अब जो है आपके कॉन्सेप्ट बढ़ गए हैं, अब छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट नहीं, अब कॉन्सेप्ट आपके बढ़ गए हैं। democracy ऑफ इंडेक्स की जब हम बात करते हैं तो इसमें रैंक क्या है ये सब नहीं बता रही। UPSC क्वेश्चन सब टाइम पूछता है इसके इंडिकेटर्स क्या है, किन आधारों पर जो democracy है वो, अ, इंडेक्स जो है वह निकाला जाता है। सो देखो सिविल लिबर्टीज है ना, नागरिकों के लिए क्या अधिकार है, electoral process and pluralism, functioning of government, political participation and political culture. तो ये पांच ऐसे कैटेगरीज है, है ना, पांच ऐसे पैरामीटर्स है बच्चों जिसके आधार पर एक democracy जो है उसको फाइंड किया जाता है, उसको निकाला जाता है सभी देशों में।
ये आपका होमवर्क है, इसको भी प्रिपेयर करना। आज की क्लास में हमने क्या पढ़ा जल्दी से देखते हैं। तो what is democracy and why से शुरू हुआ, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। आई होप बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। कल हम बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन की, फिर इलेक्टोरल पॉलिटिक्स। नेक्स्ट वीक में आपका मतलब इस वीक में ये खत्म हो जाएगा। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Friday तक ही क्लास होती है आपकी। क्लास सिक्स का ये जो चैप्टर है इससे जुड़ा हुआ है। हमने जाना था परिभाषा, विशेषता, major decision by elected leader, स्वतंत्र निष्पक्ष चुनावी प्रतिस्पर्धा, electoral competition, free and fair, one person one vote one value, rule of law and respect of right. ठीक है, ब्रॉडर मीनिंग आगे आगे समझाऊँगी, वरना सोचे मैम ने बताया नहीं। democracy का अर्थ क्या है, डेमोस क्रेटोस से मिलकर बना है। हमने कुछ क्वेश्चंस देखे, हमने एक डेफिनेशन, और डेफिनेशन जैसे ही हमारी ये खत्म हो गई वैसे ही हमारा चैप्टर खत्म हो गया। ठीक है, डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट, इसको एज इट इज लिखना, ध्यान रखना, एज इट इज लिखना, अपने आप जो है वह कवर कर ले जाओगे। Major decision by elected leaders, इसको समझा पाकिस्तान के उदाहरण से। Free and fair electoral system समझा हमने चाइना से, मैक्सिको से। One person one vote one value समझा सऊदिया, एस्टोनिया एंड फिजी से। ठीक है, और लास्ट हमने देखा रूल ऑफ law, इसको हमने समझा जिम्बाब्वे से। ठीक है, ये सब हमने पढ़ा। एंड why democracy, सो हमने मेरिट एंड डीमेरिट्स की बात की, लेकिन लास्टली सबसे बेस्ट फॉर्म जो है हमारे पास वह democracy है, इसलिए हमने इसको अपनाया। आई होप, और एक क्वेश्चन दिया मेंस आंसर राइटिंग के लिए, और होमवर्क है आपका democracy. चलिए सो बच्चों, thank you, thank you very much. अगर क्लास आपको अच्छी लगे तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर नए हैं, जो भी बच्चे नए हैं, सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि उससे आगे जो अपकमिंग वीडियोस है उन सबके भी नोटिफिकेशन है, बाकी चीजें आपको मिलती रहेगी, वीडियोस शो होती रहेगी। ठीक है, चलिए सो मिलते हैं कल की क्लास में। Thank you, thank you so much.